हेलो बच्चों, बच्चों आपके board exam की जो डेट्स है वो आ चुकी है और मैं समझता हूँ कि board exam को लेकर के एक एंग्जाइटी दिमाग में रहती है कि ये चैप्टर तैयार नहीं है, ये तो अभी अधूरा बचा हुआ है। चिंता की बात नहीं है, इस चैनल के ऊपर आपको 15 डेज़ का ये कोर्स बच्चों हम लॉन्च कर रहे हैं और इस कोर्स के अंदर होगा क्या कि हर किसी चैप्टर को One Shot में कंप्लीट किया जाएगा, ठीक है। तो चैप्टर One Shot में कंप्लीट हो जाएगा। उसके अलावा जो बोर्ड के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आ चुके हैं या और प्रॉब्लम प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस हैं वो भी आपको कराए जाएंगे, ठीक है। तो चैनल के साथ में बने रहिए, बोर्ड की चिंता छोड़ करके लेक्चर्स यहाँ पे फॉलो करिए। फॉर एग्जांपल इस लेक्चर में, आज के इस लेक्चर में मैं क्या कवर कर रहा हूँ, मैं ये चैप्टर कंप्लीट कर दे रहा हूँ light का, Light reflection एंड refraction. मैं टू the point बच्चों एकदम लेक्चर लेने वाला हूँ। जिन चीज़ों से क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में उन चीज़ों को मैं टच करूंगा, टू the point बात करूंगा। जिस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं वो आपके साथ मैं यहाँ पे इस लेक्चर के अंदर डिस्कस करूंगा, ठीक है। So stop worrying and focus, focus on the preparation, focus on basically the effort side. तो चलिए शुरू करते हैं। uh, शुरू करने के पहले एक छोटा सा रिमाइंडर कि बच्चों चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लो। सबसे पहली बात यूट्यूब चैनल, बेल आइकन दबा दो ताकि नोटिफिकेशंस मिलते रहे। और इसके अलावा देखो स्टडी मटेरियल जितना भी रहेगा या और भी एडिशनल जो कम्युनिकेशन होता है ना वो इस Telegram Channel के के थ्रू आपके साथ में होता है। तो ये Telegram Channel जो है आप ज्वाइन कर लीजिए, ये Telegram Channel आप ज्वाइन कर लीजिए और यहाँ पे Instagram पे भी आप लोग हमको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है बच्चों, because सारा का सारा जो स्टडी मटेरियल होगा, फॉर एग्जाम्पल इस लेक्चर के अगर नोट्स भी आ रहे होंगे आपके पास में, या प्रॉब्लम प्रैक्टिस के लिए जो प्रॉब्लम्स आ रहे होंगे आपके पास में, या मॉक टेस्ट से आ रहे होंगे, तो यहाँ से Telegram Channel से आएंगे, ठीक है। एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको और देना चाहता था कि Unacademy के जो दिल्ली सेंटर है, Unacademy के जो Unacademy के दिल्ली के जो सेंटर्स है बच्चों, जनकपुरी में और नोएडा में, इन दोनों सेंटर्स पे हमारा ये बोर्ड बूस्टर सीरीज ये कोर्स लॉन्च हुआ है। बहुत ही नॉमिनल सी फीस है, मतलब आप समझते हो कि इतनी फीस तो आप जो है किसी को गिफ्ट में कुछ छोटा मोटा देते हो तब भी आराम से खर्च हो जाती है। बहुत ही नॉमिनल फीस है और टारगेट करके एग्जैक्टली केवल आप लोगों के लिए आपकी प्रॉब्लम्स को टारगेट करते हुए ये कोर्स रखा गया है। अगर आप टेंथ क्लास के बोर्ड में अपीयर हो रहे हैं, ट्वेल्थ क्लास के बोर्ड में अपीयर हो रहे हैं, तो ये कोर्सेज आपके लिए हैं। सारा का सारा सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट होना है, आपको मॉक टेस्ट देने को मिलेंगे यहाँ पे, ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों का एक्सपीरियंस मिलेगा एंड स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलेंगे एजुकेटर्स की तरफ से, ठीक है। सो ये आप यूटिलाइज कर सकते हो। अदर देन that अगर इस कोर्स में भी मैं कहूँगा आपको आपको जाना चाहिए। इसके अलावा यूट्यूब चैनल के साथ में बने रहिए। आ, सारे के सारे जो हमारे सीनियर फैकल्टीज़ हैं वो इस कोर्स को ले रहे होंगे पंद्रह दिन के लिए और पंद्रह दिन के अंदर One Shot One Shot करके एक एक चैप्टर का आपका कंप्लीट कराएंगे। ये सारे एजुकेटर्स जो ये पर्टिकुलर कोर्स बच्चों इस चैनल पे ले रहे हैं, including myself Pratap Verma, ये बच्चों सभी नीट के लिए या जेई के लिए जो एजुकेटर्स हैं वो एजुकेटर्स हैं। तो अगर आप इस सीरीज़ को थोड़ा फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आपको हल्का बहुत आइडिया आगे की चीज़ों का भी मिलेगा और थोड़ा फ़ायदा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात मैं करता हूँ इस चैप्टर के अंदर किसकी, light की, कि light क्या होता है, light के बारे में हमको क्या पता होना चाहिए जो एग्जाम में हमसे कभी पूछा जा सकता है। एकदम टू द पॉइंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम यहाँ पे चीज़ें कंप्लीट कर रहे होंगे। तो बच्चों हमारे लिए टेंथ स्टैंडर्ड के लेवल पे अगर हम देखते हैं, ठीक है, अगर हम टेंथ स्टैंडर्ड के लेवल पे देखते हैं तो light के बारे में कुछ चीज़ें हमको पता होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल हम इसका स्ट्रेट लाइन प्रोपगेशन प्रॉपर्टी मान करके चलते हैं, स्ट्रेट लाइन प्रोपगेशन। तो आपने देखा होगा कि अगर आप कोई टॉर्च यूज़ कर रहे हो या लेज़र बीम को यूज़ कर रहे हो तो light जो है एक स्ट्रेट लाइन में चलती है, है ना। तो उसके कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, बट यहाँ पे जब हम पढ़ रहे होंगे light के बारे में इस चैप्टर में तो हम इसका स्ट्रेट लाइन प्रोपगेशन का जो प्रॉपर्टी है उसको बच्चों यूज़ करेंगे, है ना। इसको यूज़ करते हुए देखो light को हम क्या करते हैं, एक रे से रिप्रेजेंट करते हैं, है ना। एक रे से हम light को रिप्रेजेंट करते हैं। रे क्या होता है, एक लाइन सेगमेंट होता है, उसके ऊपर एक एरो लगा देते हैं। एरो क्या होगा, जो direction of propagation of light होगी उस डायरेक्शन में आप इस एरो को लगा दोगे, ठीक है ना। तो ये जो रे हमने यहाँ पे बनाई ये रिप्रेजेंट करती है हमारी light के स्ट्रेट लाइन प्रोपगेशन को, ठीक है ना। light की जो स्पीड है बच्चों वैक्यूम में वो हो जाती है three into ten to the power eight metre per second. तो ये आपकी स्पीड ऑफ light है, कहाँ, वैक्यूम के अंदर। ये बेसिक आइडिया आपको light के बारे में होना चाहिए। इसके अलावा आपने देखा होगा एनसीईआरटी में कुछ चीज़ें मेंशन्ड है कि light में फॉर एग्जांपल ड्यूअल नेचर होता है, है ना, ड्यूअल नेचर होता है। देखिए light के बारे में जब साइंटिस्ट ने डिटेल में पढ़ा, राइट, डिटेल में इसके बारे में स्टडी किया, रिसर्च किया, तो पहले ये पाया गया कि यार इसके अंदर स्ट्रेट लाइन प्रोपगेशन प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, ये बात तो हमने डिस्कस कर ही लिया है। फिर और स्टडी हुआ तो पता चला कि यार क्या होता है ना कि अगर शार्प एजेस हैं तो उसके अराउंड जो है light बेंड भी हो जाती है, मतलब डिफ्रैक्शन शो करती है, है ना, डिफ्रैक्शन शो करती है। और इसके चलते light को बोला गया कि यार इसके अंदर क्या है, वेव प्रॉपर्टी है, क्या है, वेव प्रॉपर्टी है। उसके बाद में और एक्सपेरिमेंट्स हुए, फर्दर एक्सट्रीम एक्सपेरिमेंट्स हुए, तो उसमें पाया गया कि ये एक स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल्स की तरह बिहेव करती है, स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल्स की तरह बिहेव करती है, है ना। इन पार्टिकल्स को हम क्या बोलते हैं, फोटॉन्स बोलते हैं, है ना। यानी कि light के अंदर क्या है, पार्टिकल नेचर भी है, तो वेव नेचर भी है, पार्टिकल नेचर भी है। इन सारी चीज़ों को मॉडर्न जो क्वांटम थ्योरी है उन सब उसके अंदर उसको कैप्चर किया गया है। तो जो मॉडर्न आउटलुक है, ठीक है, light के लिए, वो ये है कि light एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भी है, At the same time light जो है it consist of stream of photons as well, है ना। तो depending upon the scenario it may show, it may exhibit particle nature और it may exhibit wave nature, ठीक है। तो light के पास में क्या होता है, ड्यूअल नेचर होता है। हालांकि अभी देखो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अभी के लिए ये जानने की जरूरत नहीं है, आपको ये बातें अगर पता है तो इससे आपका एग्जाम में काम चल जाएगा बढ़िया से, ठीक है। ये बात समझ में आ गई? कोई दिक्कत है, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में आप डाल सकते हो, ठीक है। जो भी आपके इश्यूज होंगे, कमेंट क्वेश्चंस होंगे, डाउट्स होंगे, उनको हम बच्चों रिजॉल्व करने की पूरी कोशिश रखेंगे। ऑल राइट, तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला जो चीज इस चैप्टर में आप पढ़ते हो जो एग्जाम के लिए बच्चों रेलिवेंट है, जैसा कि मैंने बिल्कुल शुरू में ही कह दिया कि ये जो पर्टिकुलर लेक्चर सीरीज है वो बोर्ड एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है, तो एकदम टू द पॉइंट हम यहाँ पे पढ़ाएंगे, जो चीज़ एग्जाम के लिए रेलिवेंट है उन्हीं पे टाइम ज़्यादा स्पेंड करेंगे। और आप समझो कि अगर आप ये लेक्चर्स फॉलो कर लेते हो तो आपका बोर्ड के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से 80-90% काम कंप्लीट हो जाएगा। साथ में आपको प्रॉब्लम प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, है ना, वो काम आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं किसकी, रिफ्लेक्शन की, है ना। इस चैप्टर के बिल्कुल स्टार्टिंग में रिफ्लेक्शन की हम बात करते हैं। तो पूरा का पूरा अगर मैं आउटलाइन देने की कोशिश करूं पूरे के पूरे चैप्टर की, तो यार रिफ्लेक्शन की बात होती है, रिफ्लेक्शन में फिर प्लेन मिरर की बात होती है, स्फेरिकल मिरर्स की बात होती है, उससे रिलेटेड फिर मिरर फार्मूला, मैग्निफिकेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स की बात आती है। उधर फिर रिफ्रैक्शन की बात होगी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, लेंसेज कैसे बिहेव करते हैं, लेंस फार्मूला, इन सारी चीज़ों के बारे में बेसिकली इस चैप्टर के अंदर कवर किया गया बच्चों, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अभी डिस्कशन स्टार्ट कर रहा हूँ कहाँ से, reflection of light से। रिफ्लेक्शन हम लोग सब जानते हैं क्या होता है। अगर किसी सरफेस पे कोई light इंसिडेंट होती, जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, light को, light को मैंने यहाँ क्या किया, एक रे से रिप्रेजेंट किया, तो क्या होता है, इसका एक पोर्शन बाउंस बैक कर जाता है सेम मीडियम के अंदर, और उसका एक पोर्शन क्या होता है, इससे ट्रांसमिट कर जाता है, है ना। तो बाउंस बैक कर जाएगा तो हम बोलेंगे कि उसका light का क्या हो गया, रिफ्लेक्शन हो गया। और जो पोर्शन नए मीडियम में आगे चला जाएगा जिसका ट्रांसमिशन हो रहा होगा, हम बोलेंगे कि क्या हो गया, रिफ्रैक्शन हो गया। समझ रहे बात, समझ में आ रही है बात ये, है ना। तो अगर light सेम मीडियम में बाउंस बैक कर जाती है तो वो क्या कहलाता है, रिफ्लेक्शन कहलाता है। और अगर दूसरे मीडियम में ट्रांसमिट हो जाती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, रिफ्रैक्शन बोलते हैं। कुछ पार्ट जो है light का यहाँ पे एब्जॉर्ब भी हो सकता है, है ना भाई। light बेसिकली एक तरीका का एनर्जी है, तो एनर्जी यहाँ पे कुछ एब्जॉर्ब भी हो सकता है, कुछ रिफ्लेक्ट हो गया, कुछ रिफ्रैक्ट हो गया। अभी पहले हम किसके ऊपर फोकस करेंगे, रिफ्लेक्शन के ऊपर फोकस करेंगे, ठीक है। तो जनरली आपने देखा कि जो ये रिफ्लेक्शन का जो फिनोमेना है, अगर पॉलिश्ड सरफेस होगा, अगर एक अच्छे से पॉलिश्ड सरफेस होगा, जैसे कि आप देखते हो कि कोई मिरर है फॉर एग्जांपल, है ना, अच्छे से कोई पॉलिश्ड सरफेस है, तो उस पे ये फिनोमेना सबसे ज्यादा देखने को मिलता है, ठीक है ना। रिफ्लेक्शन के कॉन्टेक्स्ट में बच्चों देर आर टू लॉज, है ना, there are two laws of reflection जो हमको पता होने चाहिए, ठीक है, जो हमको पता होना चाहिए। नंबर वन, ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है आई और ये जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है आर, इनकी वैल्यू रिफ्लेक्शन के केस में बराबर होती है। ये रिफ्लेक्शन किसी प्लेन मिरर से हो रहा हो, स्फेरिकल मिरर से हो रहा हो, कहीं से भी हो रहा हो, किसी भी केस में ये दोनों वैल्यूज इक्वल होंगे। आई यहाँ पे क्या है हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस, आर क्या है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है। ये वाली जो रे हमें दिख रही है ये क्या है इंसिडेंट रे, ये क्या है हमारी रिफ्लेक्टेड रे, ये क्या है हमारा नॉर्मल, नॉर्मल और इसके बीच का एंगल क्या है एंगल ऑफ इंसिडेंस, इसके और इसके बीच का एंगल क्या है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। ये दोनों हमेशा कैसे होते हैं इक्वल होते हैं किसी भी रिफ्लेक्शन की प्रॉब्लम के लिए। और दूसरी बात, दूसरा जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे लॉ है वो क्या है कि ये जो तीन चीजें हैं बच्चों, ये जो तीन चीजें हैं, this ray over here, incident ray and reflected ray and normal, ये सब क्या होंगे एक सिंगल प्लेन में होंगे। Incident ray, reflected ray, normal, I R N, ये क्या होंगे सेम प्लेन के अंदर होंगे, ठीक है। एंगल सेम होगा, प्लेन सेम होगा, ठीक है। I is equal to R और प्लेन भी सेम बना रहेगा। ये हमारे क्या हो गए लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन हो गए। जैसा कि मैंने कहा कि ये मिरर के लिए भी वैलिड है, चाहे वो प्लेन मिरर हो, कर्व्ड सरफेस हो, स्फेरिकल हो, कुछ भी हो। तो इसके ऊपर बच्चों कई बार सवाल पूछे जाते हैं, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन आपसे पूछे जा सकते हैं, रिफ्लेक्शन क्या होता है ये आपसे पूछा जा सकता है, आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो बात हमारी यहाँ पे काम की है, जो हमें आनी चाहिए, वो है बच्चों कि प्लेन मिरर से जब इमेज बनता है, इमेज जब बनता है किससे, प्लेन मिरर से, image formation, image formation by a plane mirror, ठीक है। तो इमेज फॉर्मेशन एक प्लेन मिरर से कैसे होता है, उसकी इमेज की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, ये आपको पता होना चाहिए बच्चों, एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लेता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ये डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ में और ये चीज आपको पता होनी चाहिए फॉर श्योर, ठीक है। तो देखो सपोज ये अपने पास में एक प्लेन मिरर है और इसके सामने हमने क्या किया, ये बच्चों एक ऑब्जेक्ट रख दिया ए बी, है ना। तो होगा क्या, इस ऑब्जेक्ट का एक इमेज बनेगा मिरर के पीछे, है ना। रे ट्रेसिंग आप कर सकते हो, रे ट्रेसिंग करके ये इमेज फॉर्मेशन आप दिखा सकते हो, ठीक है ना। रे ट्रेसिंग हम कैसे करेंगे वो भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, पहले मैं प्रॉपर्टीज बता देता हूं इमेज की कि भाई किस टाइप की प्रॉपर्टीज होंगी जो ये इमेज बनेगा इसकी, है ना। तो देखो, तो अपने पास में बच्चों ये ऑब्जेक्ट ए बी था, मैंने क्या किया, इसको एक प्लेन मिरर के सामने रख दिया, तो इसका एक इमेज बन जाएगा ए डैश बी डैश। अब ये जो A dash B dash image बना, इसकी प्रॉपर्टीज देखते हैं। ये कैसा बनता है बच्चों, इरेक्ट बनता है, है ना। ये बिहाइंड द मिरर बनता है, बिहाइंड द मिरर बनता है। नेचर में बच्चों ये कैसा होता है, वर्चुअल होता है, है ना। और इसका जो साइज है वो क्या होता है, सेम होता है। एंड इसमें क्या होता है, लेटरल इन्वर्जन होता है, लेटरल इन्वर्जन, ठीक है, मैं एकदम टू द पॉइंट वो बातें आपको बता रहा हूं जो आपसे एग्जाम में सीधी सीधी पूछ ली जाती हैं, जो क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। कि आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि प्रॉपर्टीज बताइए किसकी, image formed by a plane mirror. तो आप क्या करोगे, आप बताओगे कि ये जो है वो, अ, जो इमेज बनेगा प्लेन मिरर से उसका सेम साइज होगा, ये मिरर के पीछे बनेगा, नेचर में ये वर्चुअल होगा और ये इरेक्ट होगा और इसमें लेटरल इन्वर्जन होगा। ये सारी चीजें आप बताओगे। लेटरल इन्वर्जन क्या होता है, आपने नोटिस किया होगा कि जब आप मिरर के सामने, प्लेन मिरर के सामने खड़े होते हो तो अप, आपके जो फेस का राइट, अ, जो पोर्शन है या आपका जो राइट हैंड है, it appears to be on the left side, the left hand appears to be on the right, something like that happens, right. तो that thing is called lateral inversion. ये इसकी प्रॉपर्टीज हो गई। बना कैसे ये इमेज? वेल, इमेज फॉर्मेशन देखने के लिए आप क्या करोगे, जैसे ये ऑब्जेक्ट ए, ए बी है, है ना, तो इस ऑब्जेक्ट के किसी एक पॉइंट पे फोकस करो। सपोज मैं ए पे फोकस कर रहा हूं बच्चों। <coughs> अब इमेजिन, इमेजिन करो कि इससे एक रे गई अपनी ऐसी, तो ये रे क्या करेगी, बाउंस बैक करके ऐसी वापस आ जाएगी, परपेंडिकुलर हिट कर रही है मिरर को, वापस आ जाएगी। एक रे हमने कहा कि नहीं, ये वाली जो रे थी वो कुछ ऐसे गई, ठीक है, ये रे ऐसे गई, तो ये क्या होगी, रिफ्लेक्ट करके ऐसे चली जाएगी। अब ये जो रे है पीछे मिरर से कहीं यहाँ से आती हुई अपीयर होगी, ये वाली कहीं यहाँ से अपीयर होती आ, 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 आती हुई अपीयर होगी। तो मतलब बच्चों होगा क्या, ये वाली जो रे आपने पकड़ी, देखो ये वाली जो रे है, ये वाली और ये वाली जो रिफ्लेक्ट होने के बाद आ रही है रेस, ये रेस कहाँ से आती हुई अपीयर होती हैं, ए डैश से आती हुई अपीयर होती हैं। तो ए का इमेज कहाँ पे बन गया, ए डैश पे बन गया। ऐसे ही क्या होगा, बी का इमेज कहाँ पे बन जाएगा, इसके सामने बी का इमेज यहाँ पे बन जाएगा बी डैश पे, और ऐसे ही इनके बीच के सारे के सारे जो पॉइंट्स होंगे इनके इमेजेस बन जाएंगे। तो ए डैश बी डैश क्या हो गया, ए बी का बच्चों इमेज बन गया, ठीक है ना। और इसमें आप देख सकते हो ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो जाती है। तो बच्चों ये क्वेश्चन आपका एक नंबर में, दो नंबर में कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। चलो बाकी एक चीज मैं आपको और बता दूं कि एक One Shot के अंदर मैं इस लेक्चर को कंप्लीट कर रहा हूं ताकि आपके सारा का सारा जो मेन मेन पॉइंट्स हैं, है ना, चैप्टर के, वो कवर हो जाएं और आप एग्जाम में अच्छा कर सको, ठीक है। बाकी क्वेश्चन अगर डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं बोर्ड में तो उसमें थोड़ा सा एक्सप्लेन करके लिखना होता है ना। तो ये सारी चीज़ें I believe आपने स्कूल में सीखी हैं, है ना। और अगर हम लोग के साथ में आप लेट्स से ये जो, अ, बोर्ड बूस्टर सीरीज़ है ये अगर आप ज्वाइन करते हो ऑफलाइन सेंटर पे, तो ये सारी बातें भी एडिशनल आपको बताई जाएंगी, है ना। स्कूल में भी आपने चीज़ें प्रैक्टिस करी होंगी कि लिखने की प्रैक्टिस करनी होती है, पॉइंट्स में कैसे लिखना है, हेडिंग डाल करके कैसे लिखना है, पॉइंट बाय पॉइंट चीज़ें लिखनी है, तो वो आपको आना चाहिए। तो दो पार्ट हैं, देखो एग्जाम में, board exam में स्कोर करने के दो पार्ट हैं, दो चीज़ें आपको करनी है। एक तो चीज़, कोई बात आपको समझ में आनी चाहिए, है ना। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको ये याद ही नहीं है कि image formation by plane mirror कैसे होता है, उसकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, तो आप अच्छा क्या ही लिख लोगे, है ना। तो पहली बात है आपको आना चाहिए, और दूसरी बात है उस इंफॉर्मेशन को आपको थोड़ा अच्छे से प्रेजेंट करना है, क्योंकि वहां पे प्रेजेंटेशन के भी मार्क्स होते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट जो चीज मैं आपके साथ में डिस्कस कर रहा हूं that is <clears throat> स्फेरिकल मिरर्स और स्फेरिकल मिरर्स से बच्चों बनने वाली जो इमेजेस हैं, ठीक है ना। स्फेरिकल मिरर्स के बारे में बात करते हैं और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से स्फेरिकल मिरर के वाले जो प्रॉब्लम है बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑलमोस्ट हर साल आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो स्फेरिकल मिरर से रिलेटेड, अ, रे ट्रेसिंग वाली जो प्रॉब्लम्स हैं या न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स हैं और ऐसे ही लेंस से रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम्स हैं, ये सारी की सारी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो स्फेरिकल मिरर्स की बात करते हैं, इस पॉइंट को टच करते हैं बच्चों, स्फेरिकल मिरर्स। देखो इसके अंदर क्या होता है आपको पता है, इसके अंदर किसी स्फीयर से, किसी स्फीयर से क्या करते हो आप, एक पोर्शन कट कर लेते हो, है ना। ये इमेजिन करो कि आपके पास में ये एक हॉलो स्फीयर था, ये एक हॉलो स्फीयर था ग्लास का बना हुआ, ठीक है ना। आपने क्या किया, इसके इस पोर्शन को कट करके अलग कर लिया, इस पोर्शन को, और उसके बाद आपने क्या किया, अंदर से इसको पॉलिश कर दिया। सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन पॉलिशिंग का क्या है जो मैंने यहाँ पे शो किया है ना। तो ये जो मैं छोटी छोटी लाइंस ड्रॉ कर दे रहा हूँ इस पे, इससे मैं बताना चाह रहा हूँ कि इस मिरर पे पीछे की तरफ पॉलिश हो रखी है। तो आपने क्या किया, इस पोर्शन को बच्चों कट करके बाहर निकालिया और इस पे पॉलिश कर दी, और इसका जो ये वाला जो सरफेस है, ये वाला जो सरफेस है, इसको रिफ्लेक्ट करने के लिए फ्री छोड़ दिया। पॉलिश किधर है, इधर है, तो रिफ्लेक्शन किधर से होगा, इधर से होगा, है ना। तो ये वाला सरफेस आपका, ये वाला सरफेस आपका हो गया रिफ्लेक्टिंग सरफेस, है ना। इस साइड में आपने क्या कर रखी है, पॉलिश कर रखी है। आपने क्या किया था, इसको एक स्फेरिकल हॉलो स्फीयर में से कट करके बाहर निकाला हुआ था, है ना। तो ये जो मिरर बच्चों बना, इसको हम क्या बोल देंगे, एक स्फेरिकल मिरर बोल देंगे। और स्फेरिकल मिरर में भी इसको, इस पर्टिकुलर मिरर को बच्चों हम बोलेंगे कॉन्वेक्स टाइप का मिरर। कैसा, कॉन्वेक्स मिरर। जिस मिरर के अंदर जो रिफ्लेक्टिंग साइड है वो उभरी हुई होती है उसको हम बोलते हैं कॉन्वेक्स मिरर, और जिसमें जो रिफ्लेक्टिंग साइड है वो अंदर की तरफ पिचकी हुई होती है, दबी हुई होती है। For example consider this situation, ये मिरर है, इसमें मैंने पॉलिश उभरी वाली साइड की तरफ की हुई है, और इसकी जो रिफ्लेक्टिंग साइड है, इसकी जो रिफ्लेक्टिंग साइड है वो आप देख रहे हो कि ये अंदर की तरफ है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, कॉन्केव मिरर बोलेंगे, है ना, कॉन्केव मिरर। तो स्फेरिकल मिरर्स में आपको कौन से दो मिरर्स देखने को मिलेंगे, कॉन्वेक्स मिरर और कॉन्केव मिरर। इनसे रिलेटेड आपको सवाल पूछे जाएँगे, जैसा कि मैंने कहा एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, है ना। आपसे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, आपसे न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी पूछा जा सकता है। ऑलमोस्ट हर साल आपको इन टॉपिक से क्वेश्चंस देखने को बच्चों मिलते हैं, ठीक है। तो चलो मिरर्स के लिए कुछ डेफिनेशंस और समझ लेते हैं। जैसे ये मेरे पास में बच्चों सपोज एक कॉन्वेक्स मिरर है, ये वाला एक कॉन्वेक्स मिरर है, ठीक है ना, इसके बारे में बात करते हैं। और साइड बाय साइड यहाँ पे अपने पास में एक कॉन्केव मिरर भी है, इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है, कॉन्केव मिरर। तो इनकी कुछ कुछ डेफिनेशंस जो हैं, जो कुछ कुछ टर्म्स हैं, मैं आपको याद दिला देता हूँ। I believe आपको याद होगा ये सब चीजें, बट फिर भी एक बार वापस से याद दिला देते हैं। देखो, जिस स्फीयर से इसको कट करके बच्चों निकाला था, उसका जो सेंटर होगा उसको हम नाम देते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। क्या बोलते हैं उसको? सेंटर ऑफ कर्वेचर। उसको सी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर यहाँ पे हो गया, इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर लेट से यहाँ पे हो गया, ठीक है। उसके बाद बच्चों इस मिरर का जो मिडिल पॉइंट होगा, ये जो सेंट्रल पॉइंट होगा, इसको हम नाम देते हैं क्या? पोल, और पी से रिप्रेजेंट करते हैं। क्या बोलते हैं इसको? पोल बोलते हैं। सी को हमने क्या बोला था? सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। तो इस वाले मिरर के लिए पोल कहाँ पे हो जाएगा? यहाँ पे हो जाएगा। सी और पी को कनेक्ट करने वाली जो लाइन है उसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस। समझ में आई बात? ये दो तीन चीजें हमको पता होनी चाहिए। एग्जाम में हमसे एक वन मार्क में सिंपली पूछा जा सकता है कि भाई पोल क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस क्या है, है ना। या टू मार्क्स थ्री मार्क्स के क्वेश्चन में भी ये पार्ट में कहीं ना कहीं पूछा जा सकता है, ये हमको पता होना चाहिए। सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या है, पोल क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस क्या है। उसके बाद में कॉन्सेप्ट आता है किस चीज का? फोकस का। तो फोकस का कॉन्सेप्ट आपको सभी को पता ही होना चाहिए, डेफिनेटली पता होना चाहिए। कॉन्सेप्ट देखो बड़ा सिंपल सा है। क्या है कि अगर प्रिंसिपल एक्सिस के अगर आप कोई पैरेलल रे लेते हो तो वो पैरेलल रे इस प्रिंसिपल एक्सिस को कहाँ पे कट करके जाएगी, है ना, ये हमें देखना है, या कहाँ कट करते हुए अपीयर करेगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जब बच्चों रिफ्लेक्ट करोगे इसको रे को, ठीक है ना, तो इसका रिफ्लेक्शन में भी ऐसे आएगा, है ना। तो ये रे कहाँ से आती हुई अपीयर होगी? यहाँ से आती हुई अपीयर होगी। समझ में आ रही है बात? तो if there is a beam of light और ए सिंगल रे जो कि पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है, है ना, और वो क्या करता है, मिरर से रिफ्लेक्ट हो जाता है, तो रिफ्लेक्शन के बाद से प्रिंसिपल एक्सिस को कहाँ कट करेगा या कहाँ कट करते हुए अपीयर होगा, उस पॉइंट को हम बोल देते हैं बच्चों फोकस, ठीक है। और ये हमारा जो फोकस है इसको मैं कैपिटल एफ से रिप्रेजेंट कर रहा हूं। दिस इज सिंपली फोकस और प्रिंसिपल फोकस, प्रिंसिपल फोकस, ठीक है। तो समझ में आ गया हमको कि फोकस क्या होता है, प्रिंसिपल फोकस क्या होता है। इन पॉइंट्स के बारे में हमको सबको पता होना चाहिए। इसके अलावा ये वाला जो पॉइंट है, देखो ये वाला पॉइंट, इसका एंड पॉइंट एम, इसका एंड पॉइंट एन। तो इमेजिन करो कि कट करके आपने एक स्फीयर का एक पोर्शन कट कर रखा है, तो इसकी जो बाउंड्री होगी ना सर्कुलर टाइप होगी। उस बाउंड्री का जो बच्चों ये डायामीटर होता है ना एम एन, इसको हम क्या बोलते हैं, अपर्चर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अपर्चर बोलते हैं, ठीक है। और स्मॉल अपर्चर के मिरर्स के लिए, स्मॉल अपर्चर के मिरर्स के लिए and for rays close to principal axis, principal axis, ऐसी रेज को हम क्या बोलते हैं, पैरा एक्सियल रेज,
Okay, I found this on the web for
ठीक है। प्रिंसिपल एक्सिस हम इसको बोलते हैं।
Here's what I found.
ऑलराइट, तो आई वाज टेलिंग यू कि भाई अगर स्मॉल अपर्चर का लेंस होगा एंड ऐसी रेज जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के क्लोज हैं, जिसको मैंने क्या नाम दिया, पैराएक्सियल रेज, है ना। तो इनके लिए बच्चों क्या होता है, ये जो फोकस वाला जो ये पॉइंट होगा वो सी और पी के बिल्कुल बीच में होगा, है ना। और यहाँ पे सी पी को भी एक नाम दिया जाएगा और ऐसे ही पी एफ को भी एक नाम दिया जाएगा। इसको बच्चों हम बोलेंगे रेडियस ऑफ कर्वेचर। क्या बोलेंगे, रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है। और इसको हम क्या बोलेंगे, फोकल लेंथ। क्या बोलेंगे, फोकल लेंथ। और फोकस क्या होगा यहाँ पे, मिडवे होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के। इन अदर वर्ड्स फोकस की जो फोकल लेंथ जो वैल्यू होगी वो होगी radius of curvature R divided by two. तो बड़ा काम आता है क्वेश्चंस में, डायरेक्ट फॉर्मूला है, हमें यूज करना आना चाहिए, ठीक है ना। कुछ नहीं है, बस इतना सा याद रखना है कि स्मॉल अपर्चर वाले जो लेंसेज होते हैं उन लेंसेज के लिए, ऐसी रेज के लिए जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के क्लोज हैं, इनको क्या नाम दिया गया है, पैराक्सियल रेज। तो ऐसे रेज के लिए ये रिजल्ट हमारा ट्रू है। तो मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम्स में इस चैप्टर के अंदर ये कंडीशंस हमारी सेटिस्फाई होती हैं और हम ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं कि focal length is equal to R by two, ठीक है। स्ट्रेट फॉरवर्ड है, सिंपल सी बात है। अब देखिए हमें यहां पे बच्चों इन दोनों मिरर्स के लिए, कॉन्केव मिरर के लिए भी as well as convex mirror के लिए भी, हमें ये देखना है कि इनकी वजह से इमेज फॉर्मेशन कैसे होता है और उससे रिलेटेड रे ट्रेसिंग करके कैसे हम इमेज फॉर्मेशन दिखाते हैं, या मिरर फॉर्मूला यूज करके हम कैसे इमेज फॉर्मेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। ये दोनों चीजें हमको आनी चाहिए, इससे एग्जाम में सवाल आता है, ठीक है। तो ये दोनों ही चीजें मैं यहाँ पे आपके साथ में डिस्कस कर रहा हूँ कि भाई रे ट्रेसिंग को यूज करके हम कैसे इमेज फॉर्मेशन दिखाएं, है ना, और मिरर फॉर्मूला यूज करके हम कैसे इमेज फॉर्मेशन से रिलेटेड न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें, ठीक है। So let us focus on this part, image formation, image formation by spherical mirrors, ठीक है, image formation by spherical mirrors. तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा यहाँ पे, अभी मैं पहले कॉन्केव मिरर वाला जो केस है वो डिस्कस करूंगा आपके साथ में, कॉन्केव मिरर वाला केस डिस्कस करूंगा और उसके बाद में हम फिर ऐसे ही कॉन्वेक्स मिरर वाला जो केस है वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखो ये सिचुएशन देखो, ये अपने पास में क्या है, एक कॉन्केव मिरर है बच्चों, ये कॉन्केव मिरर है और इमेजिन करो कि इसका ये हो गया फोकल लेंथ, ये हो गया पोल और ये हो गया इसका radius of, uh, centre of curvature, है ना, ये इसका हो गया centre of curvature. Now if there is an object placed here A B, और इस ऑब्जेक्ट ए बी को मैंने क्या किया, प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर रखा और मैं चाहता हूं कि मैं इसका इमेज कहां पे बने इसको रे ट्रेसिंग से मैं पता कर लूं, है ना, मैं ये चाहता हूं, ठीक है। तो ऐसे तो देखा जाए तो इस ऑब्जेक्ट ए बी की अगर बात की जाए तो यार ये जो ए बी ऑब्जेक्ट है ये कैसा ऑब्जेक्ट है, एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट है, एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट्स आप देखो दो तरीके के लेकर के चलते हो, एक ऑब्जेक्ट होता है कैसा, पॉइंट ऑब्जेक्ट, है ना, और ये वाला ऑब्जेक्ट कैसा है, एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट। अब सर इन दोनों में क्या अंतर होता है? Point object is nothing but a single point, और ऐसे एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट में क्या होगा, इनफाइनाइटली मेनी पॉइंट्स होंगे, ठीक है ना। अब एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट की जब आप इमेज बनाते हो तो आप क्या करते हो, उसके कुछ पॉइंट्स को पकड़ लेते हो। जैसे कि मैं इसके टॉप मोस्ट पॉइंट ए को और बॉटम, जो बॉटम वाला जो पॉइंट है बी, उन दोनों की इमेज अगर अलग-अलग बना लूं तो मुझे पता चल जाएगा कि ए बी का एंड्स का इमेज कहाँ बना, और वही लॉजिक लगा करके मैं कहूंगा कि बीच वाले जो पॉइंट्स हैं उनकी भी इमेज वैसे ही बन रही होगी, है ना। तो एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट्स की इमेज बनाने के लिए हमें क्या करना है, हमें उसके कुछ पॉइंट्स की इमेज बनानी है और उससे फिर इमेज को एक्स्ट्रापोलेट कर लेना है। अब सवाल ये आएगा कि ये इमेज हम बनाएं कैसे, है ना। तो ये इमेज बनाने के लिए मैं आपसे कहूंगा कि जो रे डायग्राम बनाया जाएगा या जो रे ट्रेसिंग होगी वो आपको कुछ ऐसी करनी है जैसे मैं बता रहा हूं, है ना। रे डायग्राम या रे ट्रेसिंग आपको कुछ ऐसी करनी है। देखो आप ये जो रेज हैं इनको यूज कर सकते हो, ये वाले जो केसेस हैं इनको यूज कर सकते हो रे ट्रेसिंग के प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, ठीक है। पहली, ऐसी कोई रे जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है। देखो प्रिंसिपल एक्सिस के रे पैरेलल होगी तो बाय डेफिनेशन कहां से चली जाएगी, फोकस से चली जाएगी। या ऐसी कोई रे, ऐसी कोई रे जो कि बच्चों फोकस से ही पास कर रही है, अगर ये फोकस से पास कर रही है तो रिफ्लेक्शन के बाद क्या हो जाएगी, ये पैरेलल हो जाएगी मिरर के, है ना। या कोई ऐसी आप रे ले लो जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही हो, या जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होगी वो क्या होगी, बाउंस बैक करके उसी पाथ को ट्रेस करना शुरू कर देगी। एंड द लास्ट केस, ऐसी कोई रे जो कि प्रिंसिपल एक्सिस को कहां पे, पोल पे जाकर के टकराएगी और वो वहां से रिफ्लेक्ट हो जाएगी सेम एंगल बनाते हुए, ठीक है ना। तो इन चारों में से कोई दो रेज आप लोगे और उन दो रेज को ट्रेस करके आप किसी पॉइंट का इमेज फॉर्मेशन ट्रेस कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस ऑब्जेक्ट की बात करूं, देखो इस ऑब्जेक्ट की, मैं इसके पॉइंट ए पे फोकस करूंगा, ए से मैंने एक रे लिया जो कि पैरेलल टू द मिरर गया, रिफ्लेक्शन के बाद इसको कहां से पास करना पड़ेगा, फोकस से, तो ये रिफ्लेक्टेड रे हो गई, रे नंबर वन। दूसरा जो रे है उसको मैं क्या कर रहा हूं, उसको मैं सीधा पोल पे लेकर के जा रहा हूं, देखो ये है ना, तो ये प्रिंसिपल एक्सिस को कहां पे कट करता है, पोल पे। तो सेम एंगल बनाते हुए ये क्या करेगा, यहां से रिफ्लेक्ट हो जाएगा, और यहां से जब ये सेम एंगल बनाते हुए रिफ्लेक्ट होगा तो कुछ इस तरीके से रिफ्लेक्ट हो जाएगा और इन दोनों रेज का इंटरसेक्शन पॉइंट हो जाएगा। बच्चों इन दोनों पॉइंट्स रेज का जो रिफ्लेक्टेड रेज है उनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट है वो क्या हो गया, पॉइंट ए का इमेज हो गया। तो ए की इमेज ए डैश यहाँ पे बन गई, ऐसे ही बी की इमेज बी डैश यहाँ पे बन जाएगी, और इसका जो इमेज है ए डैश बी डैश हमें ऐसा दिखेगा।
ठीक है। इस पर्टिकुलर केस में अगर आप देखो तो मैंने क्या किया हुआ था, ऑब्जेक्ट को प्रिंसिपल एक्सिस पे रखा हुआ था, सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड। कहां पे रखा हुआ था? सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड, इन्फिनिटी और सेंटर कर्वेचर के बीच में। इमेज कहां पे बना? सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में बना। आप देख रहे हो कि ये ए इसमें ऊपर था, यहाँ पे ए डैश नीचे। इमेज कैसा बना? इन्वर्टेड बना। क्या यहाँ पे रेज एक्चुअली मीट कर रही हैं? यस, मीट कर रही हैं। तो इमेज कैसा बना? रियल बना। ये सारी की सारी इमेज की प्रॉपर्टी है। बच्चों क्या क्या प्रॉपर्टीज हम नोटिस कर पा रहे हैं? इमेज हमारा जो यहाँ पे बन रहा है, जो हमारा यहाँ पे इमेज बन रहा है वो रियल है एंड इन्वर्टेड है, है ना। Image is real and inverted. कैसे इमेज को हम रियल बोलते हैं? जहां पे रिफ्लेक्टेड रेज एक्चुअली आपस में मीट करती हैं। तो इस केस में ऐसा बन रहा है, इन्वर्टेड होने की वजह से रियल एंड इन्वर्टेड इमेज है। इसके अलावा आप देख रहे हो कि साइज जो है वो कंपैरिजन में क्या है, स्मॉलर है। ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में size of the image is smaller. कहां पे बन रहा है image? Between C and F बन रहा है, फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में बन जा रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो गई इस इमेज की बच्चों प्रॉपर्टीज हो गई, real and inverted between C and F, size is smaller, ठीक है ना। अब आप देखो कि इमेज फॉर्मेशन के ये जो, आ, मतलब प्रॉपर्टीज हैं या इमेज की जो प्रॉपर्टीज हैं, in case of image formed by a, by a concave mirror, ठीक है, ऑलराइट। सो यहां पे हमने ऑब्जेक्ट को देखो बच्चों रखा हुआ था सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड इंफिनिटी के बीच में, perpendicular to the principal axis, और हमने कुछ स्पेसिफिक रेज को लेकर के क्या किया, एक पॉइंट ए का इमेज ए डैश ट्रेस कर लिया, मतलब रे ट्रेसिंग से, रे डायग्राम से हमने क्या कर लिया, पॉइंट का इमेज बना लिया, और ऐसे करके हमने इस पूरे एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट का इमेज यहाँ पे शो कर दिया कि ए डैश बी डैश ऐसा बनना चाहिए। हमने रे ट्रेसिंग से ऐसा काम कर दिया। ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चंस हमको board exam में देखने को मिलते हैं। आपको बिल्कुल ऐसे बता दिया जाएगा कि ऑब्जेक्ट जो है let's say centre of curvature के बियॉन्ड है या सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर है या सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में है, ऐसी करके छह पोजीशंस बन जाएंगी, आपको पता है, ठीक है ना। और उनमें से कोई सा भी केस आपको दिया जा सकता है, बोला जाएगा आपसे कि रे ड्रॉ, रे डायग्राम ड्रॉ करके इमेज फॉर्मेशन दिखाओ, इमेज की प्रॉपर्टीज लिखो। मैंने उनमें से एक केस आपके लिए देखो यहाँ पे डिस्कस करके दिखाया है, ठीक है। बाकी जो केसेस हैं उसको भी आपको करने की प्रैक्टिस होनी चाहिए। एनसीईआरटी में एक एक करके सारे के सारे केसेस हमको दिए हुए हैं, ठीक है ना। और अगर हम इसको फॉलो करते हैं बच्चों, अगर इन केसेस को हम यहाँ पे फॉलो करते हैं तो देखो हमें सारे के सारे केसेस देखने को मिल जाते हैं। ये सारी की जो सारी जो पॉसिबिलिटीज हैं वो देखने को मिल जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर इन्फिनिटी पे ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इन्फिनिटी पे ऑब्जेक्ट है तो इमेज कहां पे बनेगा, फोकस पे। कैसा बनेगा, बहुत छोटा बनेगा, पॉइंट साइज बनेगा, रियल और इन्वर्टेड बनेगा। ये वाला जो केस था ये मैंने आपके लिए अभी ड्रॉ करके दिखाया कि अगर बियॉन्ड सी है तो कैसा बनेगा, बिटवीन एफ एंड सी, कैसा, डिमिनिश्ड मतलब स्मॉल साइज का कंपेयर टू द ऑब्जेक्ट, कैसा होगा नेचर में, रियल एंड इन्वर्टेड, है ना। एक केस ये हो गया, ये हो गया, है ना। टोटल आप देख रहे हो यहाँ पे there are 6 cases, 1 2 3 4 5 6, there are totally 6 cases. ये सारे के सारे केसेस के रे डायग्राम्स बच्चों आपको बनाने आने चाहिए, और ये नेचर कैसा होगा, पोजीशन कैसा होगा, ये सारी बातें आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, ठीक है। चलो back to what we were discussing. देखो मैंने आपको केसेस बता दिए यहाँ पे कि इमेज फॉर्मेशन के जो केसेस हैं, है ना, स्फेरिकल मिरर के लिए वो कौन-कौन से होंगे, उनके रिजल्ट्स कैसे होंगे, रे ट्रेसिंग आप कैसे करोगे, ये सारी चीज़ें मैंने डिस्कस करी। अब मैं आपसे बात करता हूँ बच्चों, अब मैं आपसे बात करता हूँ किसके बारे में, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करने के बारे में, है ना, कि अगर हमें इमेज फॉर्मेशन से रिलेटेड, स्फेरिकल मिरर से जो इमेज बनते हैं उससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आ जाते हैं तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हमें दो चीजें सीखनी है। एक हमें एक साइन कन्वेंशन हमें सीखनी है यहाँ पे, ठीक है, एक साइन कन्वेंशन हमको सीखनी है, और इसके अलावा हमें कुछ फॉर्मूले, है ना, यूज करना सीखना है, ठीक है। कुछ फॉर्मूले यूज करना सीखना है, एसेंशियली मिरर फॉर्मूला यूज करना सीखना है बच्चों, एंड हमें साइन कन्वेंशन जो है वो यूज करना सीखना है। और ये एग्जाम के लिए एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है, इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको हर साल बच्चों एग्जाम में आपके देखने को मिलते हैं और आते ही आते हैं, ठीक है ना। आपको 1 मार्क 2 मार्क में भी क्वेश्चंस देखने को मिल जाएगा, 5 मार्क्स में भी क्वेश्चंस देखने को मिल जाएगा। जितनी चीजें मैंने अभी तक पढ़ाई कि मान लिया रे डायग्राम बनवा करके आपसे पूछा कि इस केस में इमेज बना दो, है ना, रे ट्रेसिंग करके दिखा दो, इमेज की प्रॉपर्टी बता दो, और फिर कुछ डेटा दे करके न्यूमेरिकल वैल्यू दे करके पूछ लिया कि बताओ इमेज की लोकेशन क्या होगी, मैग्निफिकेशन क्या होगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस हर साल पूछे जाते हैं। अच्छे से इस बात को समझ लो, है ना, टू द पॉइंट सारी सारी बातें मैं यहाँ आपको बच्चों बता रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर रहा हूं मैं साइन कन्वेंशन की। देखो ये सपोज मेरे पास में एक कनकेव मिरर है, इस कनकेव मिरर के पोल को आप क्या करोगे, ओरिजिन मानोगे। क्या मानोगे, ओरिजिन मानोगे कोऑर्डिनेट सिस्टम का। कनकेव मिरर के पोल को क्या मान लोगे, origin of the coordinate system मान लोगे। बच्चों प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग आप क्या मानोगे, एक्स एक्सिस मानोगे। प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग क्या मानोगे, एक्स एक्सिस। इसके परपेंडिकुलर क्या मानोगे, वाई एक्सिस।
बस थोड़ी सी दिक्कत ये आएगी आपके दिमाग में कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस किधर लूं, नेगेटिव एक्स एक्सिस किधर लूं। उसके लिए बताया जा रहा है कि जो डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रेज होगी, क्या होगी, डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रेज, है ना। फॉर एग्जाम्पल जो डायग्राम मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है उसमें मैंने क्या किया, जो इंसिडेंट रेज हैं उनको मैंने लेफ्ट से राइट की तरफ आते हुए ड्रॉ किया है। मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस में आप देखोगे कि यही कन्वेंशन लोग फॉलो करते हैं, ठीक है, कि रेज कहां से आ रही है, लेफ्ट से राइट की तरफ आ रही है। Alright, so direction of incident rays को हम क्या लेते हैं, positive direction of X axis लेते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे इंसिडेंट रेज की डायरेक्शन किधर ली, लेफ्ट से राइट की तरफ, एक्स एक्सिस की भी डायरेक्शन किधर ली, लेफ्ट से राइट की तरफ, ठीक है। ये कन्वेंशन बच्चों हमको फॉलो करना है। देखो जो भी डिस्टेंस हम मेजर करेंगे कहां से करेंगे, ओरिजिन से करेंगे। अगर यहां से सपोज करो ये यहाँ पे कोई, कोई दूसरा पॉइंट लेट से ए है, यहाँ पे एक पॉइंट है, तो अब मुझे यहाँ से ओरिजिन से राइट की तरफ जाना पड़ रहा है। जब मैं ओरिजिन से राइट की तरफ जाऊंगा तो मैं पॉजिटिव एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में जा रहा हूं, तो मैं वैल्यू को पॉजिटिव लिखूंगा। अगर लेफ्ट जाना पड़ता तो नेगेटिव लिखता, ऊपर जाना होता तो पॉजिटिव, नीचे होता तो नेगेटिव, है ना। इंसिडेंट रेज की डायरेक्शन में मैं पॉजिटिव एक्स एक्सिस लूंगा और ऊपर की तरफ मैं पॉजिटिव वाई एक्सिस लूंगा। ये कन्वेंशन मेरे को फॉलो करनी है, ठीक है। इसके अलावा किस चीज का क्या मीनिंग है उसको भी समझ लेते हैं। देखो इमेजिन करो कि मेरे पास में यहां पे एक पॉइंट ए है, यहां पे एक पॉइंट ए है। अब बच्चों सोच करके देखो, ये पॉइंट एक क्या है बेसिकली, ये एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है, पॉइंट ऑब्जेक्ट है। इस पॉइंट ऑब्जेक्ट की पोल से ये जो डिस्टेंस होगी, एक्स एक्सिस के अलोंग जो डिस्टेंस होगी इस पॉइंट ऑब्जेक्ट की, कहां से, पोल से, उसको हम क्या नाम देते हैं, यू नाम देते हैं। ऐसे ही वी हम किसको नाम देंगे, distance of the image along the X axis, है ना। तो इसका जो इमेज बनेगा, सपोज करो कि इसका जो इमेज है, मान लेते हैं अभी के लिए ए जो था वो सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड था, तो अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड था तो मोस्टली इसका जो इमेज ए डैश बनेगा वो ए डैश यहां पे कहीं बनेगा, है ना, ऐसे करके। इसके पहले जस्ट अभी एक केस हमने लिया था, ठीक है, ऑब्जेक्ट को हमने सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड रखा तो इमेज कहां बनेगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीच में बनेगा, और उसका जो परपेंडिकुलर सेपरेशन होगा यहां से प्रिंसिपल एक्सिस से रिलेटिवली कम होगा, तो कुछ ऐसी इमेज बनेगी। तो बच्चों इमेज की जो डिस्टेंस होगी पोल से उसको हम क्या बोलते हैं, वी बोलते हैं। यहां पे बीच में क्या होगा, ये कहीं फोकस होगा, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा, तो फोकस की जो डिस्टेंस है पोल से उसको हम क्या बोलते हैं, एफ बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है होपफुली। पोल से आपको डिस्टेंस लेनी है अलोंग एक्स एक्सिस, उसको क्या नाम दिया जाएगा, उसको नाम दिया जाएगा यू वी एंड एफ। किसके लिए, ऑब्जेक्ट के लिए, इमेज के लिए और फोकस के लिए। ये जो नंबर्स हैं बच्चों, इनके बीच में एक मैथमेटिकल रिलेशनशिप निकाला जाता है। ये मैथमेटिकल रिलेशनशिप कैसा है? One upon V plus one upon U is equal to one upon F. इसको हम बच्चों बोलते हैं मिरर फॉर्मूला। इसको क्या बोलते हैं? Mirror formula. This is the mirror formula. One upon V plus one upon U is equal to one upon F. फिर से एक बार मैं बता दूं कि इसके अंदर सारी की सारी जो वैल्यूज हैं वो विद प्रॉपर साइन कन्वेंशन रखनी है, विद प्रॉपर साइन कन्वेंशन बच्चों रखनी है। क्या करना है? With proper sign convention. एक बार फिर से मीनिंग बता रहा हूं, फोकस की डिस्टेंस लेनी है कहां से? पोल से, अलोंग एक्स एक्सिस, उसको हम बोलते हैं फोकल लेंथ। फोकस के बाद में आ गया ऑब्जेक्ट की मैं बात करूं, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस पोल से अलोंग एक्स एक्सिस, उसको बोल रहा हूं यू, वी बोल रहा हूं इमेज की डिस्टेंस को फ्रॉम पोल। इसको बोलने का एक और तरीका हो सकता है, इस पॉइंट का बच्चों एक्स कोऑर्डिनेट क्या है? यू है। इमेज की जो पॉइंट है उसके कॉरस्पॉन्डिंग एक्स कोऑर्डिनेट क्या है? वी है। ये जो फोकस है उसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या है? एफ है। प्रॉपर साइन के साथ में रखना है। देखो साइन कन्वेंशन के हिसाब से मुझे पोल से लेफ्ट जाना पड़ रहा है फोकस के लिए, इमेज के लिए भी और ऑब्जेक्ट के लिए भी। तो जो सिचुएशन मैंने यहां पे दिखाई है, here in this particular case U की वैल्यू कैसी है? नेगेटिव है। वी की वैल्यू कैसी है? नेगेटिव है। एफ की वैल्यू कैसी है? नेगेटिव है। ठीक है बच्चों, इनफैक्ट ये बात आप याद रखोगे, एज ए नोट ये बात याद रखोगे कि कॉन्वेक्स मिरर के लिए, कॉन्वेक्स मिरर के लिए फोकल लेंथ की वैल्यू आपकी पॉजिटिव होगी, आर की वैल्यू भी पॉजिटिव होगी। कॉन्केव मिरर के लिए फोकल लेंथ की वैल्यू भी नेगेटिव होगी और आर की वैल्यू भी नेगेटिव होगी according to the sign convention, है ना। कॉन्केव मिरर के केस में ये नेगेटिव क्यों आया ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया है आपको, ऐसे ही आप कॉन्वेक्स मिरर में भी इमेजिन कर सकते हो। ठीक है, तो इस टाइप से मिरर फॉर्मूले से आप प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। दूसरी तरफ आप सोचो, अगर बच्चों ये एक सिंगल पॉइंट ना होता, अगर ये सिंगल पॉइंट ना होता, रादर आप सोचो ए बी करके ऐसे ये ऑब्जेक्ट होता, है ना। ए इसका क्या था? ए इसका टॉप मोस्ट पॉइंट था, ये वाला पॉइंट था। वैसे ए बी एक ऑब्जेक्ट है तो इसकी इमेज यहां पे बन जाएगी ए डैश बी डैश, ये इसकी इमेज बन गई। तो बच्चों जो इमेज का साइज है, जो इमेज का जो साइज है उसको मैं लिख रहा हूं एच आई, और जो ऑब्जेक्ट का साइज है उसको मैं लिख रहा हूं H O. Image size divided by object size. बच्चों इस रेशियो को हम बोलते हैं मैग्निफिकेशन एम। इसकी वैल्यू किसके बराबर होती है? माइनस वी अपॉन यू के बराबर होती है। ये दो फॉर्मूला से आपके सारे के सारे न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। जस्ट ये दो फॉर्मूले आपको आने चाहिए, सारे के सारे न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स आपके सॉल्व हो जाएंगे इससे। H I is the size of image, H O is the size of object, that is equal to minus V upon U. इसको हम क्या बोलते हैं? मैग्निफिकेशन। क्या बोलते हैं? मैग्निफिकेशन। ठीक है, अगर ऊपर की तरफ आपको लेंथ मेजर करनी पड़ रही है तो उसको आप पॉजिटिव लोगे, नीचे की तरफ लेनी पड़ रही है तो उसको नेगेटिव लोगे, है ना। तो जैसे यहाँ पे ये वाली लेंथ पॉजिटिव ली जाएगी, ये वाली लेंथ नेगेटिव ली जाएगी, बिकॉज पॉजिटिव एक्सिस किधर है, ऊपर की तरफ है, और नेगेटिव एक्सिस किधर है, नीचे की तरफ है, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है तो कमेंट्स में लिखो, क्वेश्चंस पूछो, उसके आंसर्स बच्चों आपको मिलते रहेंगे, है ना। अब बच्चों एक काम करते हैं, साइन कन्वेंशन मैंने आपको समझा दिया, है ना, साइन कन्वेंशन मैंने आपको समझा दिया, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है साइन कन्वेंशन, मिरर फॉर्मूला, वो मैंने यहाँ पे आपके साथ में डिस्कस करा। इसके पहले रे ट्रेसिंग करना आपको सिखाया, सारे के सारे केसेस मैंने आपको सिखाए। न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स देखते हैं based on this, numerical problems देखते हैं जिस टाइप के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। सपोज करो आपको ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है कि आपके पास में एक कॉन्केव मिरर है, एक कॉन्केव मिरर है, और क्वेश्चन में बस ये बताया कि यार रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है उसकी वैल्यू 20 सेंटीमीटर है। रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है, 20 सेंटीमीटर। और आपसे बताया कि ऑब्जेक्ट को आपने कहां पे प्लेस किया गया है, object placed at a distance of 40 centimetres from mirror. क्या क्या इंफॉर्मेशन बता दी कि एक कॉन्केव मिरर है, कॉन्केव मिरर के सामने हमने ऑब्जेक्ट को 40 सेंटीमीटर दूर रखा, उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर कितनी थी, 20 सेंटीमीटर थी। आपसे सवाल क्या क्या पूछा गया, आपसे बच्चों क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे कि भाई इमेज की लोकेशन बताओ, इमेज की लोकेशन बताओ, कहाँ बनेगी इमेज, इमेज का नेचर बताओ, इमेज का मैग्निफिकेशन बताओ, इमेज का मैग्निफिकेशन बताओ, है ना। लोकेशन पूछ रहा है, है ना, मैग्निफिकेशन पूछ रहा है या साइज पूछ रहा है, ठीक है, नेचर पूछ रहा है, ये सारी चीजें आपसे पूछ रहा है इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे। ऑलराइट, तो ये क्वेश्चन बच्चों सॉल्व करते हैं, है ना। कंडीशन क्वेश्चन की क्लियर हो गई, सारा डेटा हमें क्लियर हो गया, मिरर फॉर्मूला हमें अप्लाई करना है। अब देखो लोकेशन के बारे में यहाँ पे डेटा दिया हुआ था कि object is placed at a distance of 40 centimetres, है ना, फ्रॉम द मिरर। साइज भी यहाँ पे हमें दिया हुआ है कि size of object is equal to 1 centimetre, है ना, एक सेंटीमीटर साइज का ही बस ऑब्जेक्ट है, और ये ऑब्जेक्ट लेट से यहाँ पे रखा हुआ है। मैं इसको थोड़ा सा एग्जेजरेट करके बना रहा हूँ, है ना, वरना तो दिखेगा नहीं, right, compare to the mirror and all that. इसके अलावा देखो ये डिस्टेंस हमें कितनी दी है ऑब्जेक्ट की, 40 सेंटीमीटर दी हुई है, रेडियस ऑफ कर्वेचर 20 सेंटीमीटर थी, तो यहाँ अगर अपना सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा तो ये डिस्टेंस कितनी दी हुई है, 20 सेंटीमीटर्स। फोकस कहाँ होगा, कहीं बच्चों यहाँ पे होगा।
अब साइन कन्वेंशन के यूज को अच्छे से बस समझ लो। साइन कन्वेंशन का यूज तुमने समझ लिया, फॉर्मूले में वैल्यू पुट करना तुमने समझ लिया, तो तुम्हारे इस क्वेश्चन के, इस पर्टिकुलर चैप्टर के जो क्वेश्चंस हैं, mirror formula based, even lens formula based, इस टाइप के क्वेश्चंस बढ़िया से बनने लगेंगे, गलती नहीं होगी, आसानी से ये मार्क्स आपको मिल जाएँगे, ठीक है ना। देखो पोल यहाँ पे है, पोल पे अपन क्या मानते हैं, origin of the coordinate system मानते हैं। एक्स एक्सिस किधर माना जाएगा बच्चों, इधर की तरफ पॉजिटिव माना जाएगा, वाई एक्सिस ऊपर की तरफ पॉजिटिव माना जाएगा। क्यों ऐसा किया हमने, बिकॉज इमेजिन करो, देखो ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, ये ऑब्जेक्ट है, तो इंसिडेंट रेज कैसी जाएँगी, ऐसी जाएँगी। तो इंसिडेंट रेज अगर राइट की तरफ जा रही हैं तो पॉजिटिव एक्सिस किधर की तरफ माना जाएगा, राइट की तरफ माना जाएगा। अब बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट बात, u की वैल्यू मैं इस प्रॉब्लम में माइनस फोर्टी सेंटीमीटर रखूँगा। U की वैल्यू कितनी रखूँगा, माइनस फोर्टी। क्यों रखी माइनस फोर्टी, बिकॉज पोल से ऑब्जेक्ट तक जाने के लिए आप देखो मुझे लेफ्ट की तरफ जाना पड़ रहा है, पोल से स्टार्ट करके मेजर करना है, राइट। सारी मेजरमेंट कहाँ से होंगे, पोल से। तो पोल से मुझे जाना पड़ रहा है लेफ्ट की तरफ, लेफ्ट की डायरेक्शन है नेगेटिव, इसलिए मैंने ये साइन रख दिया नेगेटिव। फोकस यहाँ पे है, फिर से पोल से लेफ्ट की तरफ जाना पड़ेगा, तो मुझे फोकल लेंथ एफ कितना लिखना चाहिए, फोकल लेंथ भी नेगेटिव लिखना चाहिए और उसकी वैल्यू रखनी चाहिए ट्वेंटी डिवाइडेड बाई टू, क्योंकि रेडियस ऑफ कर्वेचर ट्वेंटी था, उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू ट्वेंटी थी, साइन कन्वेंशन के हिसाब से इतना आएगा। तो ये वैल्यू कितना हो गया, माइनस टेन, यानी कि u की वैल्यू पता है, f की वैल्यू पता है। इसका मतलब बच्चों मिरर फॉर्मूला लगाएँगे, one upon v plus one upon u is equal to one upon f, और इसमें वैल्यूज पुट करेंगे, one upon v plus one upon u, u की वैल्यू माइनस फोर्टी हमने देखी, is equal to one upon f, minus ten हमने वैल्यू देखी। सॉल्व करेंगे इसको फर्दर, वन बाई माइनस टेन, ये हो गया पॉजिटिव वन बाई फोर्टी, एलसीएम ले लिया फोर्टी, ये हो गया माइनस फोर, ये हो गया प्लस वन, बच्चों कितना हो गया ये माइनस थ्री बाई फोर्टी, यानी कि v की value minus forty by three. V की वैल्यू कितनी है, minus forty by three. Solve करते हैं इसको, माइनस है ना thirteen point three three, right, this is what you get. Minus thirteen point three three ये वैल्यू आ रही है, कहां पे आएगी बच्चों, देखो ये यहां से यहां तक टेन हो गया, यहां से यहां तक का डिस्टेंस टेन है, यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना है, ट्वेंटी है। तो इसका मतलब थर्टीन पॉइंट थ्री कहीं कहीं बीच में होना चाहिए, थर्टीन पॉइंट थ्री कहीं कहीं यहां पे बीच में होना चाहिए। तो वापस से देखो बच्चों वही केस बन गया जो मैंने आपको रे डायग्राम में सिखाया था कि अगर ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड है तो इमेज कहाँ बन रही है, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में बन रही है। और अभी न्यूमेरिकल कैलकुलेशंस करके हम ये भी शो करेंगे कि इसका साइज इससे छोटा होगा, ये भी शो करेंगे कि ये इन्वर्टेड होगा, ठीक है। तो how do we do that, by doing the calculations on magnification. M की वैल्यू हमने बताई थी माइनस वी अपॉन यू, माइनस फॉर्मूले के अंदर है, v की value minus forty by three आई है, माइनस फोर्टी बाई थ्री v की वैल्यू आई है, u की वैल्यू हमारी कितनी थी बच्चों, माइनस फोर्टी थी, है ना। फॉर्मूले में माइनस था, माइनस माइनस यहाँ पे भी घट गया, तो ओवरऑल वैल्यू हो गई माइनस वन बाई थ्री। बच्चों मैग्निफिकेशन की वैल्यू यहाँ पे कैसी आई है, नेगेटिव आई है। M की वैल्यू अगर होती है नेगेटिव तो इमेज कैसा बनता है, इमेज हमारा बच्चों यहाँ पे रियल बनता है। अगर m की वैल्यू नेगेटिव है तो इमेज कैसा बनता है, रियल बनता है, ठीक है। और अगर m की वैल्यू होती पॉजिटिव तो इससे कैसा बनता, वर्चुअल बनता इमेज, ठीक है। तो पहली बात तो हम ये समझ लें, इस प्रॉब्लम में m की वैल्यू नेगेटिव आई, इसका मतलब इमेज कैसा है, रियल है। और रियल होगा तो कैसा होगा, इन्वर्टेड होगा। रियल होगा तो कैसा होगा, इन्वर्टेड होगा। वर्चुअल होगा तो कैसा होगा, इरेक्ट होगा, ठीक है ना। दूसरी बात, न्यूमेरिकल वैल्यू पे ध्यान देते हैं। न्यूमेरिकल वैल्यू इसकी कैसी है, वन बाई थ्री, वन से छोटी है न्यूमेरिकल वैल्यू, तो साइज ऑफ इमेज क्या होगा, साइज ऑफ ऑब्जेक्ट से छोटा होगा। समझो बात को, m is equal to h image by h object that is equal to minus one by three in this problem. इसका मतलब आप समझ रहे हो कि इमेज छोटा होगा ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में, है ना। एच आई अगर पॉजिटिव है तो H O must be negative, तभी उन दोनों का रेशियो नेगेटिव होगा। अगर एच आई नेगेटिव है तो H O should be positive, है ना। इसका मतलब इमेज कैसा बन गया, इन्वर्टेड बन गया। इमेज कैसा बन गया, रियल बन गया। इसका साइज क्या हुआ, पहले से डिमिनिश्ड हुआ। बच्चों यही केस हमने अभी इसके पहले सॉल्व किया था, है ना, रे डायग्राम बना करके, और हमने, और हमने इमेज की यही प्रॉपर्टी वहां पे मेंशन करी थी कि कैसा इमेज बनेगा, रियल बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा, साइज में छोटा बनेगा। कहां पे बनेगा, इन दोनों के फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में बनेगा। इसका मतलब क्या है, सेम बात को न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में बड़े आसानी से सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। तो that is what I wanted to teach you here. मैंने यहाँ पे बच्चों कनकेव मिरर वाला केस लिया है, मैंने एक पर्टिकुलर केस को लेकर के कैलकुलेशंस करी हैं। आपके साथ में जब प्रॉब्लम्स आपको दी जाएंगी तो ऐसा कोई भी केस दिया जा सकता है। हो सकता है कि ये जो ऑब्जेक्ट है इसका जो साइज है उसको चेंज कर दिया जाए, इसकी लोकेशन यहाँ पे रख दी जाए, इसकी लोकेशन यहाँ पे रख दी जाए। बस आप प्रॉपर साइन कन्वेंशन के हिसाब से डेटा पुट कर दो, आपको प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाएगा। जैसे एक क्वेश्चन और करते हैं, आपकी प्रैक्टिस के लिए एक क्वेश्चन और करते हैं। इस बार क्या कर लेते हैं, एक कॉन्वेक्स मिरर ले लेते हैं। ये हो गया कॉन्वेक्स मिरर, रिफ्लेक्टिंग साइड इसका उभरा हुआ है तो कॉन्वेक्स मिरर, और इसमें डेटा दिया हुआ है फिर से वही कि एक ए बी ऑब्जेक्ट है, बिल्कुल सेम डेटा है ना। Let us work with the same data but not with a concave lens, rather, uh, concave mirror, rather a convex mirror. ये वैल्यू दी हुई है 40 सेंटीमीटर कि मिरर से ये 40 सेंटीमीटर दूर है। ये इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर, इसकी वैल्यू दी हुई है वही 20 सेंटीमीटर। फोकस कहाँ पे होगा, यहाँ पे बच्चों बीच में होगा। अंडरस्टैंड दिस कि इस बार जो इंसिडेंट रेज है अगेन राइट की तरफ ऐसे जाएँगी, यहाँ ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, यहाँ मिरर रखा हुआ है, इंसिडेंट रेज कैसे जाएँगी, ऐसे जाएँगी। तो राइट की डायरेक्शन को मैं क्या मानूँगा, पॉजिटिव मानूँगा बच्चों। और अगर राइट की डायरेक्शन हमने पॉजिटिव मानी तो इसका मतलब ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये पॉजिटिव, पॉजिटिव एक्सिस और ये पोल हमारा क्या हो गया, origin of the coordinate system हो गया, ठीक है ना, कोऑर्डिनेट सिस्टम सेट हो गया। अब इसके हिसाब से देखो, इसके हिसाब से बच्चों पोल से स्टार्ट करके जब तुम फोकस पे जाओगे तो पॉजिटिव डायरेक्शन में तुम्हें मूव करना है, पोल से यहाँ तक पॉजिटिव डायरेक्शन में मूव करना है, इसलिए फोकल लेंथ को क्या करेंगे हम, पॉजिटिव साइन देंगे, न्यूमेरिकल वैल्यू 20 डिवाइडेड बाई 2 है ना, रेडियस कर्वेचर का आधा यानी कि प्लस टेन। You की वैल्यू पे ध्यान दो, फिर से मैं नेगेटिव 40 रख रहा हूँ। क्यों नेगेटिव 40 है? बिकॉज पोल से ऑब्जेक्ट तक आने में आपको लेफ्ट साइड में मूव करना पड़ेगा, पॉजिटिव डायरेक्शन राइट वाली है इसलिए नेगेटिव, ठीक है। फिर से मिरर फॉर्मूला यूज करो, mirror formula 1 upon v plus 1 upon u is equal to 1 upon f. Let us put the values 1 upon v plus 1 upon minus 40 is equal to 1 upon 10. तो इस बार क्या हो जाएगा, 1 upon v 1 upon 40 plus 1 upon 10, इस बार ऐड हो जाएगा, है ना। इसको फर्दर सिंप्लीफाई करोगे तो क्या हो जाएगा, 40, ये हो गया 1, ये हो गया 4। इस तरीके से बच्चों v की वैल्यू क्या हो गई, 40 डिवाइडेड बाई 5, यानी कि कितना हो गया 8। V की वैल्यू 8 आई और v की वैल्यू बच्चों 8 पॉजिटिव साइन के साथ में आई। ध्यान दो इस बात पे कि 8 पॉजिटिव साइन के साथ में आई। अब देखो यहाँ पे ये वैल्यू कितनी है 20, यहाँ से यहाँ तक की, यहाँ से यहाँ तक की न्यूमेरिकल वैल्यू कितनी होगी, ये वाली न्यूमेरिकल वैल्यू है 10 सेंटीमीटर्स। और इसने हमको बताया, इस कैलकुलेशन ने हमको बताया कि v की वैल्यू पॉजिटिव 8 है। पॉजिटिव 8 का मतलब ये हुआ बच्चों कि इमेज कहीं यहाँ पे बनेगा, इमेज कहाँ पे बनेगा, कहीं यहाँ पे बनेगा, फोकस के पहले, फोकस और पोल के बीच में कहीं इमेज बनेगा। और मैंने उसको इरेक्ट बना भी दिया है, है ना, क्योंकि इमेज फॉर्मेशन की प्रॉपर्टीज में ये बात आ जाती है। जैसे हमने कनकेव मिरर के लिए 6 केसेस करे थे, ऐसे ही कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी 2 केसेस आते हैं, है ना। वो भी मैं एक बार डिस्कस कर दूँगा अभी इसी लेक्चर के अंदर, वो भी आपको बच्चों आना चाहिए, ठीक है। तो अगर कॉन्वेक्स मिरर के इमेज फॉर्मेशन के प्रोसेस को आप रे डायग्राम से फॉलो करोगे तो अलग-अलग केसेस में कैसा इमेज बनेगा, कैसा उसका नेचर होगा, क्या उसकी लोकेशन होगी, या प्रॉपर्टी जो है इमेज की कैसी होंगी, ये सब आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है ना। यहाँ पे सेम चीज को मैं एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम के थ्रू आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। हमने एक क्वेश्चन कॉन्केव मिरर वाला किया, एक क्वेश्चन हम यहाँ पे कॉन्वेक्स मिरर वाला कर रहे हैं, राइट। सो कॉन्वेक्स मिरर के केस में मैंने वैल्यू पुट किया प्रॉपर साइन कन्वेंशन के साथ में और मुझे v का वैल्यू बच्चों पॉजिटिव मिल गया, तो मुझे पता चल गया कि इमेज यहाँ पे कहीं बनना चाहिए और इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू 8 है। फोकस के लिए जाने के लिए मुझे 10 सेंटीमीटर का गैप लेना पड़ता, मतलब ये कहीं यहाँ पे बीच में।
एक काम करते हैं अभी, ये जो इमेज है ये इरेक्ट क्यों बना, कैलकुलेशन से कैसे पता चलेगा, ये जानने के लिए मैग्निफिकेशन कैलकुलेट करते हैं। Minus V upon U, minus फॉर्मूले के अंदर है, वी की वैल्यू आपने 8 निकाली है, यू की वैल्यू आपको पता है माइनस फोर्टी है, ठीक है। तो मैग्निफिकेशन देख रहे हो आप, पॉजिटिव आ जा रहा है और वैल्यू आ जा रही है बच्चों one by five. Positive magnification का मतलब क्या हुआ? पॉजिटिव का मतलब हुआ कि इमेज वर्चुअल है एंड इमेज कैसा है, इरेक्ट है। ये बात आपको याद रखनी है। मैग्निफिकेशन अगर पॉजिटिव आया, इमेज कैसी है, virtual and erect. Numerical value आप देख रहे हो इसकी वन बाई फाइव है। H image by H object is equal to one by five. इसका मतलब इमेज का साइज ऑब्जेक्ट के साइज का वन फिफ्थ है, यानी कि पहले से ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में इमेज कैसा है, छोटा है। तो सारी की सारी प्रॉपर्टीज बच्चों आ गई है ना। इमेज यहाँ पे इरेक्ट हो गया, साइज में इससे छोटा हो गया, नेचर में वर्चुअल होगा क्योंकि यहाँ पे रेज एक्चुअली मीट करेंगे ही नहीं, जितनी भी रेज होंगी यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर के मिरर से वापस चली जाएँगी। यहाँ पे तो इमेज बन रहा है, मिरर के पीछे बन रहा है, कैसा बन रहा है, वर्चुअल बन रहा है। तो ये सारा का सारा इंफॉर्मेशन इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में आपको करने को मिल जाता है, ठीक है बच्चों। आप ये समझो, अगर आप साइन कन्वेंशन अप्लाई करना सीख गए, अगर आप mirror formula, lens formula use करना सीख गए, तो आपका 90% काम इस चैप्टर का हो गया, बिकॉज मैक्सिमम क्वेश्चंस आपसे यहीं से पूछे जाते हैं, ठीक है। चलो, तो ये रिफ्लेक्शन का काम हमने कंप्लीट करा। इसके पहले मैंने आपको ये जो 6 केसेस थे बच्चों, ये जो 6 केसेस थे कॉन्केव मिरर वाले केस के, वो मैंने आपके साथ में डिस्कस कर दिए थे, ठीक है ना। आप एनसीईआरटी को इसमें फॉलो कर लो, ये प्रॉपर्टीज आपको याद होनी चाहिए। इन, इन पोजीशंस के कॉरस्पॉन्डिंग, इन 6 केसेस के कॉरस्पॉन्डिंग जितने रे डायग्राम आपके बनते हैं वो आपको याद होने चाहिए, क्योंकि एग्जाम में आपसे सीधा सीधा पूछ लिया जाएगा, ठीक है। बिल्कुल सेम तरीके से यू कैन डू, बिल्कुल सेम तरीके से you can follow this for a convex mirror also, है ना। कॉन्वेक्स मिरर के लिए आपके पास में देखो दो केसेस बन जा रहे हैं, एक ये केस हो गया, एक ये केस हो गया। सिंपली अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है, एक तो ये केस है, इस केस में इमेज कहां पे बन रही है, फोकस पे, बहुत highly diminished, virtual and erect. यहां पे भी वर्चुअल एंड इरेक्ट, जो केस मैंने अभी आपको सॉल्व करवाया था कि अगर इन्फिनिटी और मिरर के बीच में कहीं पे ऑब्जेक्ट है तो डिमिनिश्ड यानी कि साइज में छोटी इमेज बनेगी, नेचर वर्चुअल एंड इरेक्ट होगा, कहां पे बनेगी, पोल और फोकस के बीच में बनेगी। ये दो ही केसेस बनते हैं, दोनों के रे डायग्राम आपको बनाने आने चाहिए, है ना। बिल्कुल सिमिलर तरीके से ये आप बना सकते हो, ठीक है। चलो बच्चों, ये सारा काम करने के बाद हमारा रिफ्लेक्शन से रिलेटेड जो पार्ट था वो मोटा-मोटा कंप्लीट हो गया। अब हम बात करेंगे किसकी, रिफ्रैक्शन की। रिफ्रैक्शन के केस में खासकर हम लेंसेज की बात करेंगे, और वो भी कैसे, थिन लेंसेज।
है ना। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि केवल लेंसेज की बात होगी, refraction का फिनोमेना और बड़ा है, बट refraction के कॉन्टेक्स्ट में, refraction के अंदर हम लेंसेज की भी बात करते हैं, और इसलिए बात करते हैं because lenses से प्रोबेबली सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो this is one of the most important part of the chapter. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं refraction की। Refraction क्या होता है? ये एक मीडियम है, मीडियम वन, ये बच्चों एक दूसरा मीडियम है मीडियम टू, और ये इनके बीच की बाउंड्री है, ये इन दोनों के बीच की इंटरफेस है या बाउंड्री है, इंटरफेस और बाउंड्री। जैसा कि बच्चों मैंने आपको पहले भी बताया था लेक्चर शुरू करते टाइम भी कि यार मैं बिल्कुल एकदम to the point board exam के पॉइंट ऑफ व्यू से इस चैप्टर को यहाँ पे कवर कर रहा हूँ। पंद्रह दिन का ये हमारा कोर्स है जो कि यूट्यूब पे चल रहा है। सीनियर फैकल्टीज जो कि नीट को पढ़ाते हैं बच्चों, ठीक है ना, नीट एग्जाम के लिए, कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए पढ़ाते हैं, जेई के लिए पढ़ाते हैं, वो फैकल्टीज, वो टीचर्स यहाँ पे आपको board exam की तैयारी के लिए ये सीरीज लेकर के आए हैं, ठीक है। तो ये सीरीज का फ़ायदा उठाइए। One Shot लेक्चर्स में आपके सारे के सारे जो चैप्टर्स हैं वन बाय वन कंप्लीट किए जा रहे होंगे, ठीक है, उनसे रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्विंग ये सारी चीज़ें भी हो रही होंगी, और टू द पॉइंट एकदम board exam के हिसाब से यहाँ पे जो चैप्टर है वो कवर किया जा रहा होगा, ठीक है। तो रिफ्लेक्शन से रिलेटेड, प्लेन मिरर से रिलेटेड, स्फेरिकल मिरर से रिलेटेड, ये सारी की सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी कवर कर ली इस लेक्चर के अंदर। अभी मैं refraction का टॉपिक उठा रहा हूँ। Refraction के बारे में हम डिस्कस करेंगे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में डिस्कस करेंगे, लेंसेज के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है, और उनसे रिलेटेड प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये सिचुएशन जो है, देखो इसको सोचते हैं कि ये इंटरफेस है दो मीडियम के बीच में, और ये दोनों कैसे मीडियम है, दोनों ट्रांसपेरेंट मीडियम है, दोनों ट्रांसपेरेंट मीडियम है, ठीक है। अब इमेजिन करो कि एक रे ऑफ light यहां से आई, अब ये जो रे ऑफ light और ये इसके यहाँ पे देखो नॉर्मल हो गया, ठीक है ना। तो ये जो रे ऑफ light है, अगर बच्चों मीडियम चेंज होता है तो रे ऑफ light उस पॉइंट पे बेंड हो जाती है जिस पॉइंट पे मीडियम चेंज हो रहा है, इन जनरल बेंड हो जाती है, ठीक है ना, unless this angle is zero degrees, है ना, वो भी मैं डिस्कस कर दूंगा। तो in general what happens is the ray of light bends at the point where it enters a different media और डिफरेंट मीडियम, राइट। इस फिनोमेना को हम क्या बोलते हैं, refraction बोलते हैं। और इस फिनोमेना में बच्चों होता क्या है, इस फिनोमेने में, फिनोमेना के अंदर जो स्पीड ऑफ light है, है ना, दोनों मीडियम के अंदर वो चेंज हो जाती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाने के दौरान। तो क्या-क्या इसमें हो रहा होगा, कैसे हो रहा होगा, ये सारी की सारी चीजें मैं कवर कर देता हूं यहाँ पे, और एग्जैक्टली किस चीज पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में उसको ध्यान में रखते हुए टू द पॉइंट मैं ये टॉपिक कवर कर देता हूँ, ठीक है। तो ये रे ऑफ light यहाँ से आई, इसको हमने नाम दिया इंसिडेंट रे, सपोज करो ये वाला जो मीडियम था, ये मीडियम यहाँ पे बच्चों डेंसर था compare to this medium, medium one. तो क्या होगा, एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व किया जाता है कि ये रे ऐसे स्ट्रेट जाने की बजाय ऐसे बेंड हो जाएगी अंदर की तरफ, अगर ये कैसा है, डेंसर है। और अगर ये रेयरर होता तो स्ट्रेट जाने के बजाय ये क्या होती, ये नॉर्मल से और दूर की तरफ ऐसे चली जाती। नॉर्मल के साथ इसने ये जो एंगल बनाया इसको हम बोल देते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, इसको हम बोल देते हैं एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। क्या बोलेंगे, angle of incidence, angle of refraction. बच्चों यहाँ पे इस मीडियम में speed of light let से we one है, इस मीडियम में लेट से स्पीड ऑफ light we to है, इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लिया म्यू वन है, इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लिया म्यू टू है, ठीक है। सो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इन दोनों मीडियम का मेरे को पता है mu one and mu two. यहाँ पे स्पीड ऑफ light कितनी है we one, यहाँ पे कितनी है V two, this is mu one, this is mu two, ठीक है। ये डेटा मुझे मीडियम के बारे में पता है। तो यहाँ पे यूनिफॉर्म मीडियम वन है, इसका ये भी ट्रांसपेरेंट, ये भी ट्रांसपेरेंट, ये इन दोनों के बीच का इंटरफेस, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है, इसका इंडेक्स, अ, वेलोसिटी पता है, यहाँ स्पीड ऑफ light पता है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये सारा डेटा हमको पता है। तो बच्चों ये पाया गया है एक्सपेरिमेंटली, ये एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे हम फॉलोइंग रिजल्ट्स लिख रहे हैं। ये पाया गया है कि sine of this angle I divided by sine of this angle R is equal to a constant. इस कांस्टेंट को हम नाम देते हैं म्यू टू वन। क्या पढ़ते हैं इसको? इसको पढ़ते हैं refractive index, refractive index of medium two with respect to medium one, ठीक है। Refractive index of medium two with respect to medium one. Refractive index किसका? जिस मीडियम में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका, जिस मीडियम में ये एंटर हुआ था जाकर के। किस मीडियम में एंटर हुआ था? मीडियम टू में। किस मीडियम के रिस्पेक्ट में? जिस मीडियम से ये रे यहाँ पे आ रही थी। कहाँ से आई थी? वन से आई थी। कहाँ से आई थी? वन से आई थी। तो उसके रिस्पेक्ट में देखेंगे, है ना। किस मीडियम में आई थी? मीडियम टू में आई थी, ठीक है ना, मीडियम टू में आई थी, तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिया जाएगा। इसको हमने कहा refractive index of two with respect to one, लिखने का ये तरीका है। This is equal to sine I by sine R. बच्चों एक और मजे की बात बताते हैं कि ये जो sine I by sine R है, इसको आप एक्सटेंड करके एक सिंगल फॉर्मूला देखो, अब याद कर लेना कि sine I by sine R is equal to a constant which is equal to mu two by, uh, mu two, uh, mu two with respect to one. इसकी वैल्यू बच्चों हो जाती है mu two divided by mu one and that is equal to V one divided by V two, है ना। चीजों का मीनिंग मैं ऑलरेडी आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं, है ना। ये डायरेक्ट फॉर्मूला है, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको याद रखेंगे, है ना।
जहाँ एक चीज और समझ लो कि mu two is nothing but equal to speed of light c divided by v two, ऐसे ही mu one is nothing but speed of light c divided by v one, है ना। ये क्या है बच्चों, refractive index, refractive index of medium two, है ना। देखो यहाँ पे थोड़ा सा डेफिनेशन वाला काम है, यहाँ पे थोड़ा रटने वाला काम है, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो अगर स्पीड ऑफ light बच्चों इस मीडियम में टू में वी टू है और स्पीड ऑफ light वैक्यूम में सी है, तो इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या कहलाएगा, सी डिवाइडेड बाई वी। इसका क्या कहलाएगा, C divided by V, again C divided by V one. और अगर आपको ये वैल्यू निकालनी है sine i by sine r, तो क्या करना पड़ेगा, mu two by mu one equals to V one by V two. रटना पड़ेगा, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है ना। ये इतना रटना पड़ेगा, बट इतना अगर आपने रट लिया, इतना अगर आपने अच्छे से याद कर लिया, तो आपके सारे के सारे सवाल बच्चों इससे जो आते हैं वो बन जाएँगे, कोई क्वेश्चन फंसेगा नहीं। इसी के ऊपर डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, ठीक है। कोई किसी का यहाँ तक अगर डाउट है, क्वेश्चन है, तो कमेंट्स में लिख दो यार, कमेंट्स में लिखोगे तो हम उस पर रिप्लाई कर देंगे और आपका कोई डाउट बचेगा नहीं, ठीक है। तो चलो इसके ऊपर एक दो कुछ क्वेश्चंस करते हैं तो आपको आइडिया और क्लियर लग जाएगा। ऐसे सोचो, ये कोई बच्चों मीडियम है और उस मीडियम में जो स्पीड ऑफ light है वो है two into ten to the power eight metre per second. ये क्या है, इसकी स्पीड ऑफ light. बच्चों ये आपको पता होना चाहिए कि स्पीड ऑफ light वैक्यूम में मैक्सिमम होती है और किसी भी मीडियम में उससे कम होती है, ठीक है ना। तो वैक्यूम में कितना था, three into ten to the power eight metre पर। अब अगर हमसे कोई पूछ लेगा कि इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा, तो हम बोलेंगे सीधा सीधा C divided by V, three into ten to the power eight divided by two into ten to the power eight. Refractive index बच्चों कितना हो गया, वन पॉइंट फाइव हो गया, सीधा सीधा। ऐसे ही सोचो, मुझे क्वेश्चन दिया हुआ है कि कोई एक मीडियम है और उसके लिए म्यू की वैल्यू, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू कितनी है, टू है, ये मुझे दिया हुआ है। मुझसे पूछ लिया कि उस मीडियम के अंदर स्पीड ऑफ light we कितना होगा, मैं फिर से वही फॉर्मूला लगाऊँगा, c divided by v is equal to mu, यानी कि c by mu is equal to कितना, वी। तो वी की वैल्यू बच्चों कितनी हो गई, three into ten to the power eight divided by two, यानी कि one point five into ten to the power eight metre per second. समझ में आई बात, ठीक है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का सीधा सीधा आप यूज कर सकते हो। अगर मुझे बताया जा रहा है कि मीडियम वन के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, टू है, मीडियम टू का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, वन है, वन पॉइंट फाइव है। मुझसे पूछा गया refractive index of two with respect to one, formula क्या होगा मेरा, mu two divided by mu one, mu two is one point five and this value is mu one is equal to two, कितना हो गया ये, जीरो पॉइंट सेवन फाइव। बच्चों कितने आसान सवाल है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस्ड, बट उसके लिए आपको करना क्या है, ये फॉर्मूला रट लेना है, ये फॉर्मूला रट लेना है, अच्छे से याद कर लेना, समझ करके याद कर लेना, ठीक है।
एक चीज मैं आपको और यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि देखो मैंने यहाँ पे जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिखा, simply speed of light divided by speed of light in vacuum divided by speed of light in that particular medium, ठीक है। ये जो मैंने लिखा इसको हम बोलते हैं एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। क्या बोलते हैं? Absolute refractive index. इसको क्या बोलते हैं बच्चों? इसको बोलते हैं relative refractive index, relative refractive index. एक और चीज, एनसीईआरटी में कुछ और बुक्स में आपको हो सकता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू की जगह एन से रिप्रेजेंट कर रखा हो, तो उसमें कोई खास परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप उसको एन टू वन बोल दो या एन वन एन टू बोल दो, मतलब सेम ही बात आ जाएगी, ठीक है। ऑल राइट बच्चों, अब सबसे इंपॉर्टेंट मैं टॉपिक की बात कर रहा हूं पूरे चैप्टर के, है ना, one of the most important and that is thin lenses. Thin lenses, इससे रिलेटेड सवाल आपसे ऑलमोस्ट हर साल पूछा जाता है। आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उठा करके देखोगे तो आपको इस टॉपिक से भर भर के सवाल देखने को मिलेंगे। सब टाइप के क्वेश्चंस, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी होंगे, कॉन्सेप्चुअल भी होंगे, रे डायग्राम वाले सवाल भी होंगे, सारे के सारे क्वेश्चंस होंगे और वो आपको आने चाहिए, ठीक है। वो क्वेश्चंस आपसे बनने चाहिए, हर बार एग्जाम में आ रहे हैं, कोई रीजन नहीं है कि आपको वो क्वेश्चंस ना आते हो, ठीक है ना। तो इसको झटपट कवर करेंगे, ये रिलेटिवली आसानी से कवर हो जाएगा बिकॉज मिरर्स में हमने काफ़ी मेहनत करके रे ट्रेसिंग कैसे करते हैं, है ना, अ, या, अ, साइन कन्वेंशन कैसे यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें बड़े अच्छे से हमने ऑलरेडी कवर कर ली हैं, ठीक है। तो we will be able to cover this part relatively very easily, है ना, with lot of confidence. Right, let us try to do that. देखो लेंस में बच्चों क्या होता है, दो कर्व्ड सरफेसेस के बीच में एक ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है। दो कर्व्ड सरफेसेस के बीच में एक ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है। फॉर एग्जाम्पल जो मैंने यहाँ पे लेंस ड्रॉ किया है इसको हम कॉन्वेक्स लेंस बोलते हैं, ये कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस है। जो मैंने ये दूसरा लेंस यहाँ पे ड्रॉ किया है बच्चों, इसको हम कॉन्केव लेंस बोलते हैं, ठीक है, कॉन्केव लेंस। अब समझो बात को, दो कर्व्ड सरफेसेस के बीच में, ये कर्व्ड सरफेस है, ये कर्व्ड सरफेस है, इसके बीच में ट्रांसपेरेंट मीडियम है, क्या बोला जाएगा इसको? लेंस। ये कर्व्ड सरफेस, ये कर्व्ड सरफेस, दोनों के बीच में ट्रांसपेरेंट मीडियम, क्या बोला जाएगा? लेंस। देखो ये यहाँ से बीच में कैसा है, मोटा है, और एजेस पे क्या है, पतला है, इसको बोलते हैं कॉन्वेक्स। अगर बीच में पतला होता, एजेस पे मोटा होता, तो उसको बोलते हैं हम कॉन्केव लेंस। ये डेफिनेशन दिमाग में याद रहेगी, आई बिलीव ये आपको पता भी होगी, ठीक है। तो कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्केव लेंस, दो टाइप के लेंसेज मिल गए हमको। बच्चों जो हम सारा का सारा डिस्कशन यहाँ आने वाले बचे हुए टाइम में करेंगे, वो सारा का सारा डिस्कशन किसके लिए, थिन लेंसेज के लिए एप्लीकेबल है। किन के लिए एप्लीकेबल है? थिन लेंसेज के लिए एप्लीकेबल है।
ठीक है। तो थिन लेंसेज के लिए हमें क्या-क्या चीजें पता होनी चाहिए, है ना, क्या-क्या चीजें हमें पता होनी है, क्या-क्या चीजें हम लोग कवर करने वाले हैं, वो मैं एक बार ब्रीफ आपको कर देता हूं, उसके बाद एक-एक करके कवर करेंगे। तो हम डेफिनेशंस देखेंगे, है ना, हम डेफिनेशंस देखेंगे किस चीज की, कि भाई यहाँ पे ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है, या सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, या फोकस क्या होता है, या प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है, ये सारी की सारी चीजें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम क्या करेंगे बच्चों, हम यहाँ पे रे डायग्राम्स बना करके देखेंगे अलग-अलग केसेस में कि रे डायग्राम्स कैसे बनते हैं। इसके अलावा हम यहाँ पे लेंस फॉर्मूला यूज करना सीखेंगे, है ना, यहाँ पे हम इसकी साइन कन्वेंशन यूज करना सीखेंगे, ठीक है। पावर क्या होती है लेंस की, उसके बारे में बात करेंगे। तो ये चीजें हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज की बात करेंगे, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज। तो दीज आर द थिंग्स, आपको भी पता है कि दीज आर द थिंग्स जो कि एग्जाम में आपसे बार-बार लेंस के कॉन्टेक्स्ट में पूछी जाती हैं। लेंस को लेकर के आपको पता होना चाहिए कि भाई लेंस बोलते किसको हैं। जैसा कि मैंने बताया, दो कर्व्ड सरफेसेस के बीच में अगर ट्रांसपेरेंट मीडियम है तो वो लेंस हो गया। कॉन्वेक्स कैसे होगा, कॉन्केव कैसे होगा, वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब हमें देखना है कि भाई ये optical centre, centre of curvature, focus, ये सारी चीज़ें क्या हैं, इनकी क्या डेफिनेशंस हैं। रे डायग्राम बना करके हम कैसे, अ, इमेज फॉर्मेशन का जो पोर्शन है वो डिस्कस कर सकते हैं, लेंस फॉर्मूला कैसे यूज़ करेंगे, पावर क्या होता है, कॉम्बिनेशन के केस में क्या होता है, ये सारी चीज़ें बच्चों हमको कवर करनी है, ठीक है। चलो एक कॉन्वेक्स लेंस से शुरू करते हैं। ये मेरे पास में बच्चों एक थिन कॉन्वेक्स लेंस है। बच्चों इस सरफेस का सेंटर ऑफ कर्वेचर कहीं यहाँ पे हो जाएगा, इस सरफेस का सेंटर ऑफ कर्वेचर कहीं यहाँ पे हो जाएगा, दोनों को मिला देंगे तो हमारे पास में क्या बन जाएगा, प्रिंसिपल एक्सिस। जैसे मिरर के केस में बना था ऐसे यहाँ पे भी प्रिंसिपल एक्सिस। इसका जो सेंट्रल पॉइंट होगा उसको जनरली आप देखोगे ओ से डिनोट करते हैं और इसको हम बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर। ये चीज आपको पता हो, है ना। ये ऑप्टिकल सेंटर हो गया, ये क्या हो गया, प्रिंसिपल एक्सिस। पर जो सेंटर ऑफ कर्वेचर की इस लेंस के केस में खास सिग्निफिकेंस नहीं होती है, मिरर के केस में थी, यहाँ पे नहीं। यहाँ पे सिग्निफिकेंस ज्यादा किसकी है, यहाँ पे सिग्निफिकेंस ज्यादा है फोकस की या सेकंड फोकस की या फर्स्ट फोकस की। देखो अगर आपके पास में इंसिडेंट रेज आती हैं, ये इंसिडेंट रेज आती हैं and these rays are parallel, parallel to principal axis, ठीक है। If you have a set of incident rays parallel to the principal axis, तो बच्चों ये रेज लेंस को क्रॉस करके एक पॉइंट को कट करती हुई जाती हैं और इस पॉइंट को हम नाम देते हैं फोकस और सेकंड फोकस। इसको हम क्या नाम देते हैं, सेकंड फोकस, ठीक है। तो आप सेकंड फोकस को समझ गए यहाँ पे। ऐसे ही जिस पॉइंट से इंसिडेंट रेज आती सच दैट पार करने के बाद, लेंस को क्रॉस करने के बाद में वो पैरेलल हो जाती, उसको हम फर्स्ट फोकस बोलते हैं, ठीक है। तो अगर ये लेंस ऐसे होता सोचो, और इस पॉइंट से रेज ऐसे आ रही होती, इस पॉइंट से रेज आ रही होती, इसको मैं बोलता फर्स्ट फोकस। क्या बोलता मैं इसको, फर्स्ट फोकस।
है ना। ये रेज लेकिन लेंस से पास होने के बाद कैसी हो जानी चाहिए थी? Parallel to the principal axis हो जानी चाहिए थी। बच्चों आप ये पाओगे, आप ये पाओगे कि अगर मैं सेकंड फोकस देखता हूं किसी कॉन्वेक्स लेंस का तो वो लेंस के राइट हैंड साइड में है अगर रेज आ रही है लेफ्ट हैंड साइड से, राइट। अगर रेज आ रही है लेफ्ट हैंड साइड से तो सेकंड फोकस किधर आ जा रहा है? राइट साइड में आ जा रहा है, और फर्स्ट फोकस किधर आ जा रहा है? लेफ्ट साइड में आ जा रहा है। जो साइन कन्वेंशन हमने सीखी थी उस साइन कन्वेंशन के हिसाब से देखो यहां पे भी हम लोग क्या करेंगे, कोऑर्डिनेट सिस्टम स्टैब्लिश करेंगे। कोऑर्डिनेट सिस्टम कैसा होगा, हम अपना कोऑर्डिनेट सिस्टम का बच्चों ओरिजिन कहां पे रखेंगे, ऑप्टिकल सेंटर पे रखेंगे। इस बार पहले कहां पे रखते थे, पोल पे रखते थे। यहां पे ओ क्या है, ऑप्टिकल सेंटर। तो ऑप्टिकल सेंटर पे मैंने क्या रख लिया, एक्स, ओरिजिन रख दिया कोऑर्डिनेट सिस्टम का, एक्स एक्सिस इंसिडेंट रेज की डायरेक्शन में रख लिया और वाई एक्सिस उसके परपेंडिकुलर बच्चों रख लिया। उसके हिसाब से ये फोकस किधर है, राइट डायरेक्शन में है, पॉजिटिव डायरेक्शन में है, इसलिए फोकल लेंथ कैसी ली जाएगी इसकी, पॉजिटिव ली जाएगी। ऑप्टिकल सेंटर से लेकर के एफ टू तक की जो ये सेपरेशन है यही क्या कहलाती है, फोकल लेंथ। क्या कहलाती है ये, फोकल लेंथ, ठीक है। तो क्योंकि हमने मिरर में इसके ऊपर काफी काम ऑलरेडी कर चुक कर लिया है तो होपफुली ये बात स्ट्रेट अवे आपको समझ में आ जाएगी, है ना। इंसिडेंट रेज की डायरेक्शन में हम क्या लेते हैं, positive direction of X axis. Incident rays इधर से आई, यहां पे जाकर के मीट करी, इस पॉइंट को हमने नाम दिया सेकंड फोकस। इसकी डिस्टेंस कहां से, ऑप्टिकल सेंटर से, उसको मैंने नाम दिया क्या, फोकल लेंथ। फोकल लेंथ कैसी है, पॉजिटिव। किसके लिए, कॉन्वेक्स लेंस के लिए। किसके लिए, कॉन्वेक्स लेंस के लिए, ठीक है। ये पॉइंट क्या है, सेकंड फोकस है, और यहां पे मैंने ये डेफिनेशन किसकी बताई थी, फर्स्ट फोकस की बताई थी। इसी तरीके से आप बिल्कुल फर्स्ट फोकस सेकंड फोकस का जो फंडा है वो किसके लिए यूज कर सकते हो, कॉन्केव लेंस के लिए भी कर सकते हो। बच्चों कॉन्केव लेंस के लिए जब आप करोगे तो सब कुछ बिल्कुल उल्टा हो जाएगा। सेकंड फोकस लेफ्ट में आ जाएगा, फर्स्ट फोकस राइट में आ जाएगा। फोकल लेंथ कैसी हो जाएगी, फोकल लेंथ नेगेटिव हो जाएगी। कॉन्वेक्स में कैसी है, पॉजिटिव, कॉन्केव में कैसी है, नेगेटिव, ठीक है। मैंने आपको यहाँ पे साइन कन्वेंशन बता दिया, मैंने आपको देखो क्या क्या कवर करवा दिया। अभी मैंने ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है बता दिया, सेंटर ऑफ कर्वेचर की ज़्यादा सिग्निफिकेंस नहीं थी वो मैंने बता दिया, फोकस बता दिया, एक्सिस बता दिया, रे डायग्राम्स की हम बात करेंगे, ठीक है। और मैंने यहाँ पे साइन कन्वेंशन की ऑलरेडी आपके साथ में डिस्कशन कर दी, ठीक है। तो मैं अब बच्चों बात कर रहा हूँ यहाँ पे लेंस फॉर्मूला की और उसकी एप्लीकेशन की। लेंस फॉर्मूला।
जैसे बच्चों मिरर में हमने कहा था, बिल्कुल ऐसे ही लेंस के केस में भी हमारे पास में एक फॉर्मूला है किन चीजों को रिलेट करने के लिए, distance of the object from the optical centre, distance of the image, may be यहाँ पे इमेज बनी इसकी, सपोज ये एक ऑब्जेक्ट ए बी है और इसकी image A dash B dash मान लिया बच्चों यहाँ पे बनती है, है ना। कुछ कुछ केसेस हैं वो हम स्टडी करेंगे एक बार। तो ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस है ऑप्टिकल सेंटर से उसको हमने यू बोला, इमेज की जो डिस्टेंस है ऑप्टिकल सेंटर से उसको हमने वी बोला। साइन कन्वेंशन हमें पता है कि इंसिडेंट रेज की डायरेक्शन में, देखो यहाँ ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है और ये मेरा लेंस है, तो इंसिडेंट रेज की डायरेक्शन ऐसी होगी। इंसिडेंट रेज की डायरेक्शन में अपन क्या करेंगे, पॉजिटिव एक्स एक्सिस मानेंगे, perpendicular positive Y axis, origin कहाँ पे है, ओ पे है। इस प्रॉब्लम के अंदर अगर तुम देखोगे तो v की वैल्यू पॉजिटिव है, u की वैल्यू नेगेटिव है। इस प्रॉब्लम के अंदर जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ की हुई है बच्चों, u के बीच में, v के बीच में और f के बीच में ये रिलेशनशिप होता है, ये रिलेशनशिप होता है। That is the formula that will help you solve the numerical problems in this particular topic. 1 upon v minus 1 upon u is equal to 1 upon f. Magnification को हम यहाँ पे कैसे डिफाइन करते हैं? मैग्निफिकेशन को हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं m is equal to h image by h object is equal to v upon u, है ना। आप यहाँ पे नोटिस कर पा रहे होगे कि मिरर फॉर्मूले में अगर आप मिरर फॉर्मूले में u को माइनस u से रिप्रेजेंट, रिप्लेस कर दो तो बच्चों लेंस फॉर्मूले बन जाएँगे। मिरर फॉर्मूले में था 1 upon v plus 1 upon u, u की जगह मैंने रख दिया माइनस u, तो लेंस वाला फॉर्मूला बन गया। ऐसे ही मैग्निफिकेशन का भी फॉर्मूला बन जा रहा है, m is equal to v by u is equal to h I by h O, ठीक है। ये हमारा सीधा सीधा फॉर्मूला बन जाता है। इसके ऊपर डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। ऐसे ही बच्चों एक कॉन्सेप्ट है किसका, पावर का। Power of a lens is simply defined as 1 upon F, और इसकी यूनिट होती है क्या, डायोप्टर। तो आपसे सीधा सीधा सवाल पूछ लेता है। फॉर एग्जाम्पल आपसे सवाल पूछ लेगा कि f is equal to 20 centimetres, then what is the power of the lens. तो देखो मैं क्या लिखूँगा, 1 अपॉन, बच्चों ध्यान देना, जब आप इस फॉर्मूले को यूज कर रहे हो तो f की वैल्यू कैसे रखनी है, मीटर में रखनी है, ठीक है ना। F की वैल्यू कैसे रखनी है, मीटर में रखनी है। तो ये वैल्यू जब मीटर में रखोगे आप, ये वैल्यू जब आप मीटर में रखोगे तब आपको यहाँ डायोप्टर में वैल्यू मिलेगी। तो मैं इसको कितना रखूँगा, 20 सेंटीमीटर नहीं लिखूँगा, मैं इसको 0.2 मीटर लिखूँगा, ठीक है ना, जिससे कि पावर कितनी मिल जाएगी मुझे, 5 मिल जाएगी डायोप्टर, ठीक है।
तो पावर का कॉन्सेप्ट लेंस के केस में कई बार आपसे पूछा जाता है। लेंस की फोकल लेंथ बता देगा, पावर पूछ लेगा, पावर बता देगा, फोकल लेंथ पूछ लेगा, है ना। पावर जो है बच्चों वो पॉजिटिव होगी अगर हमारे पास में कॉन्वेक्स लेंस है तो, पावर नेगेटिव होगी अगर हमारे पास में कैसा लेंस है, कॉन्केव लेंस है। क्यों होगा ऐसा? क्योंकि फोकल लेंथ पॉजिटिव कब थी? कॉन्वेक्स के केस में। कॉन्केव के केस में क्या थी? फोकल लेंथ नेगेटिव थी, है ना। और power is nothing but equal to one upon F. बस एक बात याद रखनी है, वो ये कि इस एफ की वैल्यू को कैसे रखोगे, मीटर में रखोगे, तब पावर की वैल्यू डायोप्टर में आएगी और तब आप ऐसी कैलकुलेशंस कर पाओगे। ठीक है, सीधा सीधा सवाल है, कर सकते हो ऐसा सवाल। एक चीज और, अगर कॉम्बिनेशन की मैं बात करूं, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज, कैसे लेंसेज की बात हो रही है? थिन लेंसेज की बात हो रही है, और कॉम्बिनेशन में क्या होगा? क्लोजली प्लेस्ड। समझो बात को, सपोज करो मेरे पास में बच्चों ये एक लेंस है कॉन्वेक्स, और इससे सटा करके मैंने क्या किया, दूसरा एक लेंस रख दिया कॉन्केव। एक कॉन्वेक्स लेंस है, एक कॉन्केव लेंस है। कॉन्वेक्स लेंस की जो पावर है वो मान लेते हैं 2.0 डायोप्टर है। कॉन्केव लेंस की जो पावर है मान लेते हैं माइनस, माइनस 1.5 है बच्चों डायोप्टर। भाई लेंसेज की जो पावर है वो हम डायोप्टर में देते हैं, लेंसेज की पावर हम देते हैं डायोप्टर। तो मैं दो ऐसे लेंसेज की बात कर रहा हूं जो दोनों लेंसेज कैसे हैं, थिन हैं, जो कि क्लोजली एक दूसरे के साथ में प्लेस्ड हैं, एक दूसरे के साथ में रखे हुए हैं, और इस कॉम्बिनेशन की मुझे कंबाइंड पावर चाहिए, कंबाइंड इस कॉम्बिनेशन की मुझे पावर चाहिए, पावर ऑफ कॉम्बिनेशन, है ना। तो बच्चों पावर ऑफ कॉम्बिनेशन निकालने के लिए कुछ नहीं करते, सीधा सीधा पावर को ऐड कर देते हैं। पावर सिंपली क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। तो power of the combination is simply power P1 plus P2। P1 की वैल्यू 2.0 थी, पॉजिटिव थी, P2 की वैल्यू नेगेटिव 1.5 थी, तो कॉम्बिनेशन की पावर क्या हो गई, पॉजिटिव 0.5, किसमें, डायोप्टर में। दैट्स इट, है ना। तो अगर आपको पावर का फॉर्मूला पता है, कॉम्बिनेशन में पावर ऐड हो जाती है बात पता है, तो आप सीधा सीधा इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बना सकते हो। ठीक है, इसके अलावा बच्चों मैंने आपको यहाँ पे लेंस फॉर्मूला, उससे रिलेटेड साइन कन्वेंशन, है ना, पॉजिटिव नेगेटिव का क्या सिग्निफिकेंस है, एम का क्या सिग्निफिकेंस है, सारी की सारी चीजें मैंने आपसे डिस्कस करी हुई है। ठीक है, लेंस फॉर्मूला बेस्ड प्रॉब्लम्स आप बना सकते हो, रे ट्रेसिंग बेस्ड प्रॉब्लम्स आप बना सकते हो। जिस तरीके से हमने मिरर वाले केस में रे ट्रेसिंग वाले प्रॉब्लम्स बनाए थे, यहाँ पे लेंस में भी आप कर सकते हो। रे डायग्राम्स अगर आपको बनाने की जरूरत है है ना, या रे ट्रेसिंग अगर आपको करने की ज़रूरत है तो ये आप कर सकते हो बच्चों। बिल्कुल सिंपल सिंपल कुछ फंडे याद रख करके। याद रखोगे कि लेंस से अगर उसके ऑप्टिकल सेंटर से रे को पास करते हुए भेजा जाए तो वो रे स्ट्रेट निकल जाएगी विदाउट एनी डिफ्लेक्शन, ये केस याद रखोगे। इसके अलावा क्या याद रखोगे कि अगर रे लेंस के प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है तो लेंस से क्रॉस करने के बाद वो क्या होगी, उसके फोकस से पास करेगी। कौन से फोकस से, सेकंड फोकस से, है ना। जैसे कि कॉन्वेक्स लेंस के लिए मैंने बताया था कि सेकंड फोकस इसके राइट हैंड साइड में आ रहा है और रे कहाँ से आ रही थी, लेफ्ट साइड से आ रही थी, ठीक है। तो इन रेज को यूज करके आप आसानी से क्या कर सकते हो, रे डायग्राम बना सकते हो, किसी भी केस में ऑब्जेक्ट का किसी का इमेज बना सकते हो, और उससे रिलेटेड अगर आपको न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स करनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, लेंस फॉर्मूला को बच्चों यूज करना पड़ेगा, ठीक है। ये सारे के सारे केसेस जो हैं, अगेन जैसे मिरर के लिए बच्चों यहाँ पे समराइज थे, बिल्कुल इसी तरीके से आपको लेंस के लिए भी समरी एनसीईआरटी में मिल जाएगी। एनीवेज, सो इस short but to the point lecture के अंदर हमने बच्चों पूरा का पूरा जो light का ये चैप्टर था, बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर बोर्ड के हिसाब से, वो पूरा कवर कर लिया। टू द पॉइंट मैंने चीज़ों को कवर किया है जिससे कि डायरेक्टली बोर्ड में एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। अगर आप इस लेक्चर को पूरा कंप्लीट कर लेते हो, साथ में जो एसोसिएटेड प्रॉब्लम प्रैक्टिस आपको मिल रही है, है ना, अ, वो सारे लेक्चर्स फॉलो कर लेते हो, तो आई एम श्योर कि आपका 80-90% काम वहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। इसके अलावा बच्चों इस सीरीज़ को यूट्यूब पे फॉलो करो, आपकी बोर्ड की प्रिपरेशन के लिए काफ़ी बूस्ट मिलेगा। मटेरियल के लिए, किसी भी कम्युनिकेशन के लिए Telegram Channel ज्वाइन कर लो ताकि आपके साथ में स्विफ्ट हमारा कम्युनिकेशन बना रहे। यूट्यूब चैनल डेफिनेटली सब्सक्राइब करके रखो, you will get quality material on this channel for your board exam preparation, ठीक है। Alright then, thank you very much, see you in the next lecture.